कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। प्राइम डिबेट में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। देश में तमाम तरह की चुनावी सर, सरगर्मियां चल रही हैं और इस सरगर्मियों के बीच में लगातार तमाम तरह के मुद्दे इस समय ज्वलंत बने हुए हैं। कभी ज्ञानवापी की बात होती है तो कभी किस जन्मभूमि ईदगाह की बात होती है। और अभी जो चर्चा का विषय है वो दो महत्वपूर्ण विषय पर था, उस पर भी चर्चा लगातार चल रही है। हम देख रहे हैं अभी हाल में ही गुजरात चुनाव में लगातार सरगर्मियाँ चल रही हैं और सरगर्मियों के चलते हम ये भी देख रहे हैं किस तरह व्यवस्थित हो रही हैं चीज़ें। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि गुजरात के बाद यहाँ पर एक व्यवस्था और लागू हुई है कि जो वहाँ पर यूनिफॉर्म सिविल कोड, जो कि भारतीय जनता पार्टी के एजेंडे में था दो हज़ार उन्नीस के चुनाव के बाद, और उस पर भी काम करते हुए लगातार गुजरात में भी सरगर्मियाँ शुरू हो चुकी हैं। प्रस्ताव पास हो गया कैबिनेट से, अब समिति बनाई जाएगी। समिति बनाने के बाद आगे की प्रक्रिया शुरू होगी। और ऐसा ही कुछ उत्तराखंड में हुआ, जब पुष्कर धामी दोबारा मुख्यमंत्री कुर्सी पर आसान हुए तो आसीन होने के बाद उन्होंने भी महत्वपूर्ण फैसला लिया और समान नागरिक संहिता की तरफ एक कदम बढ़ा दिया। पर यहाँ पर जो मुद्दा है वो मुद्दा और एक अहम चल रहा है, वो चल रहा है मदरसों का सर्वे। हालांकि इस पर भी तमाम राजनीति हुई, पर तमाम राजनीति के बावजूद, आरोप प्रत्यारोप के दौर के बावजूद सदर मदरसों के सर्वे किए गए और सर्वे पर समय समय पर ओबीसी ने बयान दिए, सपा के बयान भी आए और आखिरी में अगर बयानों की बात करें तो बसपा सुप्रीमो मायावती के बयान आए। कहा गया सर्वे की जरूरत क्या है और सरकारी दखल क्यों जब मदरसे चल रहे हैं। इसके साथ महत्वपूर्ण बात यहाँ पर यह है कि जो मदरसों के सर्वे के बाद एक जो बयान आज राजनीतिक सरगर्मी बना हुआ है वो बना है जमीयत उलेमा हिंद के राष्ट्रीय अध्यक्ष और देवबंद के दारुल उलूम से अपनी बात कहने वाले हमेशा से अरशद मदनी, महत्वपूर्ण बयान। और बयान उन्होंने दिया है कि जो शिक्षा है मदरसों की, वो शिक्षा की जो पाठ्यक्रम है वैसा ही चलना चाहिए। वो मदरसों की शिक्षा व्यवस्था पद्धति पर कोई परिवर्तन के पक्ष में नहीं है। कल बड़ा एक अधिवेशन किया गया जहां पर दारुल उलूम से जुड़े देश भर से साढ़े चार हजार से ज़्यादा मदरसों के संचालक शामिल हुए। नौ प्रस्ताव पास हुए और उन्होंने सर्वे पर कड़ी नाराजगी जताई।
और नाराजगी की इंतहा इतनी कि अरशद मदनी ने ये तक कह दिया कि हम सरकारी मदद पर थूकते हैं, हमको सरकारी मदद नहीं चाहिए। हमारी जो मदरसे हैं हमारे कौम के चंदे से, हमारे कौम के सहयोग से चलते हैं और इसमें कोई दखल हमको नहीं चाहिए, ना ही हमको सरकारी मदद चाहिए। पाठ्यक्रम भी वही रखने की बात कही गई है, नौ प्रस्ताव पास किए गए हैं और ये भी कहा गया है कि पहले मदरसों में निर्माण हो जाते थे देवबंद में और अब तो निर्माण की इजाज़त लेनी पड़ती है। तमाम तरह के जो उस समय बात उस अधिवेशन में कही गई और एक एजेंडा बना के काम किया गया। और नौ प्रस्ताव पास होने में ये भी बताया गया कि जो शिक्षा है, जो दीनी शिक्षा है, उसको चालू किया जाए, उसको बरकरार रखा जाए। आधुनिकीकरण जो उन्होंने कहा है, जो मॉडर्न पाठ्यक्रम जो सरकार बात कर रही है उसको कतई ना अपनाया जाए और जो एक निजामी व्यवस्था है उसी को चालू रखा जाए। बयान सुनते चर्चा को आगे बढ़ाते हैं।
हम सरकार की इमदाद लेते ही नहीं। लोग उस इमदाद के लिए मुतालबा करते हैं, हम उस इमदाद को नहीं लेते, हम कबूल नहीं करते हैं। हम उस इमदाद की न फिक्र करते हैं, न हम उस इमदाद को लेते हैं। हमारा हमारी नाराज़गी किसकी नाराज़गी? दारुल उलूम देवबंद का कोई ताल्लुक़ नहीं है, न हम नाराज़ होते हैं न किसी से खुश होते हैं। हमारी क्या नाराज़गी है? नाराज़गी उन लोगों की होती है जिनकी जो कुर्सी पर बैठे थे और उनको उतार दिया किसी ने, या वो किसी दूसरे की कुर्सी पर बैठना चाहते हैं। बाबा, हम तो ज़मीन पर बैठकर पढ़ने पढ़ाने वाले लोग हैं, हमें किसी की कुर्सी क्या कुर्सी से क्या लेना है।
महत्वपूर्ण विषय है और विषय पर चर्चा करने हमारे साथ मेहमान जुड़ चुके हैं। आपको हम बता दें, नेता भाजपा से केसी जैन अपना पक्ष रखेंगे, सैयद मोहम्मद तकी आम आदमी पार्टी अपना पक्ष रखेंगे, नितिन सिंह यादव भाई समाजवादी पार्टी अपना पक्ष रखेंगे, प्रवक्ता रालोद के रूप में अंकुर भाई अपना पक्ष रखेंगे और इस्लामिक स्कॉलर के रूप में आमिर साबरी भाई अपना पक्ष रखेंगे। आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत स्वागत है। नितिन भाई बहुत समय बाद हमारे साथ जुड़े हैं। आदरणीय मुलायम सिंह यादव जी की देहावसान के बाद मेरे ख्याल से समाजवादी पार्टी से प्रवक्ता बहुत समय बाद बैठ रहे हैं। नितिन भाई आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो यहाँ पर जो चर्चा का विषय बहुत अहम है और निश्चित रूप से सर्वे हो चुका है, सर्वे पे बयानबाजी जारी हुई और जो आखिरी बयानबाजी राजनीतिक रही है वो राजनीतिक रही है बसपा सुप्रीमो मायावती की। खैर वो चर्चा का विषय नहीं है, पर जिस तरह से यहाँ पर बड़ा सम्मेलन आयोजित किया गया, देश भर में दारुल उलूम से जुड़े हुए लगभग लगभग साढ़े चार हज़ार से ज़्यादा मदरसों के संचालक शामिल हुए और वहाँ पर एक ही बात कही गई कि दीनी शिक्षा उस पर हम देंगे, आधुनिकीकरण हमको नहीं चाहिए, सरकारी मदद हमको नहीं चाहिए और हमारी जो व्यवस्था है उसी आप चलेंगे। हमारी कौम के चंदे से अगर मदरसे चलते हैं तो इसमें किसी का दखल नहीं चाहिए, हमें कोई काया कायापलट या किसी विकास की ज़रूरत नहीं। महत्वपूर्ण विषय है और अगर हम पहली बात करेंगे तो बात करेंगे हम अपने आमिर साबरी भाई से। आमिर भाई, जो ये यहाँ पर बात कही गई है निश्चित रूप से कैसे देखते हैं आप? भाई अभी आपने ये भी देखा है कि बारह सौ बच्चों ने लगभग लगभग यहाँ पर नीट की परीक्षा पास की, बड़ा परिणाम यहाँ पर आया था। तो अगर आधुनिकीकरण नहीं होगा, चीज़ें शामिल नहीं होंगी, उनको शिक्षा के पाठ्यक्रम को अपग्रेड नहीं किया जाएगा, तो बदलाव कैसे होगा? जो साक्षरता रेट है, जो लिटरेसी रेट है, उसको कैसे बढ़ाया जाएगा? क्योंकि एक बात तो आप हमेशा से कहते आए हैं कि जो मदरसों में जाते कौन है? जिनके पास व्यवस्थाएं नहीं है। अब अगर अमीर का बच्चा होता है तो मेरे ख्याल से उसके बच्चे तो अच्छे किसी कॉलेज स्कूल में पढ़ लेते हैं, गरीब का बच्चा ही जाता है मदरसों में। तो अगर बदलाव हो रहा है पाठ्यक्रम में और अगर कुछ चीज़ें बेहतर सरकार करना चाहती है तो दिक्कत क्या है?
बहुत शुक्रिया गौरव जी कि आपने चर्चा मुझे शामिल किया। देखिए, बात अमीर और गरीब की नहीं है। ऐसा नहीं है कि गरीब के बच्चे जाते हैं अमीरों नहीं जाते, अमीर के बच्चे जाते हैं, क्योंकि एक कुरान किताब है हमारी, जो हमारे यहाँ अमीर और गरीब सब पर फ़र्ज़ है और सब पढ़ते हैं। जैसे कि नमाज़ है, कोई गरीब अमीर इसका इसमें कोई मतलब वो नहीं है, मेयार नहीं है।
जी। जी। जी।
अगर आगे वाली सब में कोई अमीर खड़ा होता है और बगल में कोई फ़कीर भी आगे खड़ा हो जाता है तो उसको कोई धक्का नहीं दिया जा सकता।
जी। जी।
इसीलिए हमें कुरान जो है प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई एक किताब है और हमारी धार्मिक किताब है, जिसको लाजमी है पढ़ना।
जी। जी।
कोई नहीं पढ़ता है तो वो एक अलग बात है।
जी बिल्कुल।
इसमें अमीर और गरीब का कोई बराबरी है, कोई वो स्टेटस नहीं हैगा, सब बराबर है और सबको पढ़ना फ़र्ज़ है, वाजिब है।
जी। जी। जी।
अब कोई नहीं पढ़ता है तो इसकी अपनी सोच है, या गरीबी भी बहुत से नहीं पढ़ पाते हैं, बहुत से अमीर भी नहीं पढ़ पाते हैं।
नहीं, पर यहाँ पर आमिर भाई लिटरेसी रेट की बात कर रहा हूँ, लिटरेसी रेट।
लेकिन हाँ, लिटरेसी की बात कर रहे हैं।
जी
देखिए, अभी आप ही ने कहा कि बारह सौ नीट परीक्षा में मदरसों से पास हुए।
जी बिल्कुल जी।
देखिए, जब किसी चीज़ हम बहुत पहले भी आपके चैनल पे कह चुके हैं, अन्य चैनलों पर मैंने कहा कि बात शुरू होती है मंशा और नीयत से, कि आपकी मंशा क्या है और आपकी नीयत क्या है।
अच्छा। जी।
अरशद मदनी ने अगर जो कुछ कहा है, मैं अरशद मदनी ही के बयान पर अगर बात करूं तो मेरे समझ से कुछ गलत नहीं है।
अच्छा।
उन्होंने कहा भाई उनके मदरसे चंदे चलते हैं। आपको याद होगा उन्नीस सौ निन्यानवे में लाल कृष्ण आडवाणी जी गृह मंत्री हुआ करते थे और उससे पूर्व उन्होंने बड़े बड़े मंचों से कहा था कि मदरसे आतंकवाद की शाखाएं हैं, प्रशिक्षण केंद्र हैं।
हम्म। जी। अच्छा।
लेकिन उसके बाद जब यही सवाल उनसे पार्लियामेंट में किया गया तो उन्होंने माफ़ी मांगी। उन्होंने कहा नहीं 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 ये न्यायपूर्वक नहीं है, मदरसे ऐसा नहीं है, मदरसे वैसा नहीं है, कह करके उन्होंने उस चीज़ को टाला है।
जी।
तो कुल मिलाकर के ये राजनीतिक स्टंट हैं।
जी। जी।
हमेशा मद, भाई मदरसे जब टारगेट नहीं करेंगे तो आप एक बड़ी जो हिंदुस्तान में रहने वाली कौम है उसको गुमराह कैसे कर पाएंगे? बड़ा सवाल यह है।
अच्छा।
अभी अब गुजरात में चुनाव आ गया, देखिए कल ही की बात है, मैं एक चैनल पे था और बहस थी का, सिम का, समान नागरिक संहिता को लेकर के।
अच्छा। जी। जी। हम्म।
अब बताइए, समान नागरिक संहिता आप लागू करिए, मैं स्वागत करता हूँ, लेकिन लेकिन कहाँ लागू करेंगे आप मुझे बताएं?
कई लोग स्वागत कर रहे हैं। जी। जी।
पहाड़ों पर एक भाई की शादी होती है, चाहे उसके छह भाई हों, चाहे सात भाई हों, चाहे आठ भाई हों, सबकी वो जायज़ भाई बीवी बनकर रहती है।
जी। अच्छा।
आंध्र प्रदेश में सगा मामा बारह साल की भांजी होती है, उसको रिश्ता भेज देता है। अगर नहीं करते हैं तो जबरिया करते हैं वो।
अच्छा।
तो आप कहाँ समान नागरिक संहिता, आप समान नागरिक संहिता कदापि नहीं लागू कर सकते।
अच्छा।
इसलिए कि समान नागरिक संहिता की बात आप एक विधान, एक संविधान की जब करते हैं तो आपको सबको एक चश्मे देखना पड़ेगा, फिर हिंदू मुस्लिम का चश्मा नहीं लगाना पड़ेगा।
अच्छा। अच्छा।
और भारतीय जनता पार्टी की जो मौजूदा सरकार है वो टोटल हिंदू मुस्लिम के चश्मे से ही सबको देखती है।
अच्छा। जी।
फॉर एग्जाम्पल मैं सबूत भी दे दूँ, मैं लफादी नहीं कर रहा हूँ कि इसी उत्तर प्रदेश के अंदर तमाम लोगों ने, और मैं साफ कह दूं, भले मुझे जेल क्यों ना हो जाए, लेकिन मैं स्पष्ट कह दूं कि उत्तर प्रदेश के मौजूदा मुख्यमंत्री ने कहा था कि मुस्लिम औरतों को कब्रों से निकाल के बलात्कार किया जाए, और भी लोगों ने इस तरीके के उनको देखा देखी बयान दिए थे।
अच्छा। जी। जी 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 हम्म
आज वो लोग सपा में भी शामिल हैं, एक अलग बात है, मैं किसी पर कोई वो नहीं कर रहा हूं, लेकिन वहीं आजम खां को लेकर के हेट स्पीच के मामले में सजा दे दी गई, उनकी विधायकी चली गई।
हम्म जी जी जी
तो आप कहाँ सामान्य नागरिक संहिता लागू करना चाहते हैं?
जी
आप एक विधान एक संविधान की बात तो करते हैं, लेकिन ये सिर्फ छलावा है, समाज में धोखा देने के अलावा कुछ नहीं है, एक राजनीतिक स्टंट है।
अच्छा, तो हेट स्पीच देनी चाहिए क्या?
नहीं बात है, हम
किसी महिला के अंतःवस्त्र को बताना चाहिए क्या?
यही मैं कह रहा हूं, मैंने क्या कहा कि आप एक विधान एक संविधान की बात करते हैं तो हिंदू मुस्लिम का चश्मा हटाना पड़ेगा, आपको एक नजर सबको देखना पड़ेगा।
हाँ हाँ जी
लेकिन जहां पर एक समुदाय के लोग को हेट स्पीच, भाई हेट स्पीच आजम खान ने कोई मेरे ख्याल से ऐसी बदतमीजी नहीं करी है जैसे तोगड़िया कर गए, जैसे योगी जी ने करी है, जैसे मोदी जी ने करी है, जैसे साक्षी जी करते हैं, जैसे गिरिराज सिंह करते हैं।
हम्म अच्छा हाँ अच्छा अच्छा जी
तमाम भारतीय जनता पार्टी के नेता हेट स्पीच की बदौलत बड़े नेता बन गए, सांसद बन गए, विधायक बन गए और मंत्री बन गए।
जी जी अच्छा अच्छा
लेकिन उसके बाद किसी को कोई जेल नहीं हुई, किसी के खिलाफ कोई मुकदमा कायम नहीं हुआ।
अच्छा
लेकिन आजम खान को हेट स्पीच में विधायकी चली गई, जेल चले जा रहे हैं। तो ये क्या है?
अच्छा
फिर समान नागरिक संहिता का गौरव जाही कोई मतलब नहीं रह जाता है।
अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है आमिर भाई, हमारे साथ केसी भाई जुड़े हुए हैं।
बड़ी स्पष्ट सी बात मैं बता दूंगा।
केसी भाई, भाई यहाँ पर बयान आया है अरशद मदनी साहब का, बड़ा बयान उन्होंने दिया है, भाई आपकी मदद नहीं चाहिए, वो कहते हैं ज़रूरत नहीं है, आधुनिकीकरण की ज़रूरत नहीं है, जो निज़ामी व्यवस्था शिक्षा पद्धति की है उसको चलने दीजिए।
जी जी
और ये उन्होंने साढ़े चार हज़ार मदरसा संचालकों के सम्मेलन में कही, बड़ा कार्यक्रम था जो कि दारुल उलूम से संबद्ध है। आमिर भाई की बात भी आपने सुनी, कहते हैं मनसा और नीयत यहाँ पर अगर सही हो तो हमें किसी से कोई गुरेज नहीं है।
जी जी
कैसे देखते हैं आप?
देखिए गौरव जी, यहाँ पे दो तीन चीजें महत्वपूर्ण हैं।
जी जी
जो हमारे बच्चे हैं वो किस संप्रदाय से हैं इस बात से मतलब नहीं है।
जी जी जी
मतलब इस बात से है, महत्वपूर्ण ये बात है कि यही बच्चे कल को भारत देश का भविष्य है।
जी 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 बिल्कुल।
क्योंकि एक समय के बाद वही युवा होंगे, वही उसके बाद में देश को संभालेंगे, कोई अधिकारी बनेगा, कोई डॉक्टर बनेगा, कोई इंजीनियर बनेगा, कोई नेता बनेगा, कोई वकील बनेगा, कोई जज बनेगा।
जी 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 जी
और ये प्रक्रिया सतत प्रक्रिया है कि जो युवा है आजकल को बूढ़ा होगा, बुजुर्ग होगा, उसके बाद में जाहिर सी बात वो दुनिया से रुखसत भी होगा, जो बच्चे हैं वो इस देश को संभालेंगे।
जी जी जी
तो ऐसे में जो बच्चे हमारे भारत देश का भविष्य है, उनको सिर्फ और सिर्फ अपनी रूढ़िवादिता के कारण, अपनी कट्टरता के कारण, अपने व्यक्तिगत लाभ के कारण उन सारे बच्चों के भविष्य के आगे आप एक लाइन खींच दे कि नहीं नहीं सिर्फ और सिर्फ आपको दीनी तालीम लेनी है, दीनी तालीम दीजिए, उसमें क्या आपत्ति है।
जी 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 जी
आप अगर आठ घंटे की क्लासेज होती हैं, पांच घंटे की क्लासेज होती हैं, आप उसमें से चार घंटे दीनी तालीम दीजिए लेकिन एक घंटे दो घंटे physics, chemistry, zoology, botany, math, अगर ये सब्जेक्ट भी बच्चे पढ़ लें, इनकी प्राथमिक शिक्षा भी ग्रहण कर लें, तो क्या दिक्कत है माननीय मुख्यमंत्री जी का सिर्फ इतना उद्देश्य है, और मदरसों का जो सर्वे हुआ, सर्वे होने का भी यही उद्देश्य है कि देखा गया कि, और इस पे हम और आप कई बार बैठ भी चुके डिबेट में, जब सर्वे का आदेश हुआ तब भी हम लोग बैठे थे, तमाम सारी चीजें छन करके बाहर भी आई थी, कई वरिष्ठ पत्रकार भी बैठे थे और एक बार रजा रिजवी साहब बैठे थे, उन्होंने भी तमाम सारी बातें कही थी कि <clears throat> दीनी तालीम के साथ साथ हमारे जो मजहब के बच्चे हैं उनको बहुत ही आवश्यकता है कि उनको आधुनिक शिक्षा भी दी जाए क्योंकि अगर प्राथमिक शिक्षा के साथ साथ आधुनिक शिक्षा, जो दीनी तालीम के साथ साथ अगर प्राथमिक शिक्षा में अगर आधुनिक शिक्षा को नहीं जोड़ा गया तो कल को इन बच्चों के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम आती आप सिक्स के बाद, फाइव के बाद आप उनको ए बी सी डी पढ़ाना शुरू करेंगे इंग्लिश की ग्रामर तो छोड़िए, बाकी आप देखिए जो सी बी एस ई बोर्ड है और भी तमाम सारे बोर्ड है, उसमें देखिए वो बच्चे ग्रामर पढ़ने लगते हैं सिक्स क्लास में और सिक्स क्लास में आप उनको इंग्लिश का ए बी सी डी पढ़ाएंगे आप वन टू थ्री फोर उनको गिनती का जोड़ना घटाना वहां सिखाएंगे तो कुल मिला करके, और जबकि सिक्स के बच्चे क्या पढ़ते हैं, सिक्स के बच्चे एन सी ई आर टी की जो बुकें पढ़ते हैं उनमें आप देख लीजिए वो चांद पे कब गए, किस तरीके से गए, किस तरीके से मिसाइल बनती है, किस तरीके से हमारे हथियार बनते हैं, किस तरीके से अपनी सुरक्षा करते हैं, मेडिकल में किस तरीके से वैक्सीनेशन होता है और पहले वैक्सीन कब बनी, किस तरीके से उसकी खोज हुई, ये सब बातें ये सब बातें बच्चे सिक्स के बच्चे एन सी ई आर टी की जो बुकें पढ़ते हैं उनको ये सब सारी सारी चीजें पता होती है।
जी, जी। जी बिल्कुल, जी, जी जी, जी, जी। जी, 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 जी।
और सिर्फ और सिर्फ अगर मदरसे के बच्चे सिर्फ दीनी तालीम लेते रहे, सिक्स में पहुंचेंगे तो उनको क्या सीखने को मिलेगा? तो इसमें भेदभाव है कि भेदभाव जो आप कर रहे हैं उस भेदभाव को खत्म कर रही सरकार।
जी।
और एक चीज है, अभी हमारे साथी ने जिस तरीके से बातें गिनाई कि नहीं, और उन्होंने सीधे सीधे कोर्ट के ऊपर भी सवाल खड़ा कर दिया कि उन्होंने कोई भी स्पीच नहीं दी, उनको तो सजा भी हो गई, उनकी विधायकी भी खत्म हो गई।
जी जी
अरे ये तो कोर्ट का निर्णय है, तो न्यायालय का निर्णय है और अभी आगे उनको अपील करने का अधिकार भी एम पी एम एल ए court ने भी उनके खिलाफ सजा दी है।
जी।
अभी वो हाई कोर्ट जा सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, लेकिन आप सीधे न्यायालय के आदेश को खारिज कर रहे हैं केवल और केवल एक पक्षपात की भूमिका के कारण।
जी।
तो न्यायालय को तो कटघरे में मत खड़ा करिए, न्यायालय तो स्वतंत्र है, न्यायालय तो सबके लिए है, और सरकार भी जो काम कर रही है बिना भेदभाव के कर रही है। अगर अगर लोगों को राशन मिला बिना भेदभाव के मिला, अगर लोगों को आवास मिला बिना भेदभाव के मिला, अगर लोगों को शौचालय बांटे गए, बनवाए गए बिना भेदभाव के बनवाए गए, अगर लोगों के अकाउंट में छह हजार रुपए किसान सम्मान दी जाती है बिना भेदभाव के जाती है, तो ये विचार छोड़ दीजिए कि कहीं पे कोई भेदभाव हो रहा है। और भेदभाव तो आप कर रहे हैं, उन बच्चों से आप चाहते हैं भविष्य में पंचर जोड़े, आप चाहते हो परचून की दुकान लगा के बैठे, आप नहीं चाहते हैं कि आपके ही बच्चे इंजीनियर बने, डॉक्टर बने, प्रोफेसर बने, जज बने, नेता बने, आप नहीं चाहते। क्यों? क्योंकि वो बच्चे अगर पढ़ लिख गए, आगे बढ़ गए, तो आपकी झंडा बरदारी कौन करेगा? आपको चिंता तो इस बात की है
जी। ठीक है, ठीक है, ठीक है किसी भाई, हमारे साथ नितिन सिंह यादव भाई जुड़े हुए। नितिन भाई, भाई मदरसों पे घमासान लगातार जारी है, शुरुआत हुई, उसके बाद मदरसों का सर्वे हो चुका है, रिपोर्ट भी आ चुकी है और रिपोर्ट आने के बाद भी अब सियासत फिर गर्म हो गई है। बड़ा सम्मेलन वहां पर हुआ और अधिवेशन में ये बात कही गई कि हमको दीनी शिक्षा आवश्यक है और हमको आधुनिक शिक्षा नहीं चाहिए और सरकार की मदद भी नहीं चाहिए, सरकार की दखल भी नहीं चाहिए। भाई कैसे देखते हैं आप?
धन्यवाद गौरव जी हम लोग लंबे समय बाद मिल रहे हैं।
जी। जी बिल्कुल।
और सबसे पहले तो मैं आपके चैनल के माध्यम से उन तमाम सारे लोगों को जो आदरणीय नेताजी की
जी
श्रद्धांजलि सभा में तमाम राजनीतिक दलों के लोग सम्मिलित हुए और तमाम लोगों ने आकर के आदरणीय नेताजी को अपने श्रद्धा सुमन अर्पित किए, उन सारे दलों के लोगों को मैं आभार व्यक्त करता हूं, उनका धन्यवाद प्रकट करता हूं।
जी। जी। जी।
और अब बात आ रही है कि मदनी साहब के बयान की।
जी।
देखिए, मदनी साहब का बयान उनका अपना निजी बयान है।
ठीक।
उन, वो एक मजहबी संगठन चलाते हैं और वो उन्होंने अपने तरीके से क्या दिया ये उनकी सोच हो सकती है।
जी। जी।
देखिए, भारत देश में दो तरीके की सोच होती है, एक प्रगतिशील सोच
जी,
एक उनकी अपनी निजी मजहबी सोच तो देखिए, यहाँ तक तो मैं सहमत हूँ कि कोई भी बच्चा देश का उसको अपना अपना, सबके अपने दीन है, अपने धर्म है, अपने मजहब है और वो अपने अपने मजहब के अनुसार अपनी शिक्षा को ग्रहण करते हैं।
जी। जी
ये भारत में संवैधानिक अधिकार है। लेकिन प्रगतिशील सोच के अनुसार सभी को आज की जो आधुनिक शिक्षा पद्धति है उसकी जानकारी भी होनी चाहिए, जिससे वो समाज की मुख्य धारा में जुड़े।
जी
इसमें कहीं कोई ऐतराज नहीं है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। दूसरी बात आई सर्वे की।
जी।
सर्वे की डिबेट पे हम लोग पहले भी कई बार बैठ चुके हैं, सर्वे की बातें हो चुकी हैं। चलिए, जो सरकार को करना था, सरकार का अपना तर्क है कि जो भी संस्थाएं चल रही हैं उनका आंकड़ा हमारे पास होना चाहिए, जिससे कि कम से कम फंड एलोकेशन में और उनको सुख सुविधा देने में आसानी हो सके।
जी
यहाँ तक भी ठीक है। चलिए, आपने सर्वे करवा लिया, आपके संज्ञान में चीजें आ गई कि कितनी संस्थाएं चल रही हैं देश में, प्रदेश में कितनी संस्थाएं मदरसे चल रहे हैं और वो उनके संचालक कौन है, उनके मालिकान कौन है और किस संस्था से चल रही है। यहाँ तक भी ठीक है। अब बात आती है कि सरकार क्या मदद करना चाहती है और मदद करना चाहती है तो अगर कोई व्यक्ति मदद लेना चाह रहा है, क्योंकि निश्चित रूप से कोई भी एन जी ओ होता है, कोई भी संस्था चलती है तो वो अपने तरीके से चलाते हैं, वो सरकार के सहारे से नहीं चलाते हैं ये सच है कि हम प्रदेश के और देश के नागरिक हैं और देश के और प्रदेश के संवैधानिक व्यवस्था पर, कानून पर विश्वास करते हैं और कानून ये कहता है कि अगर हम कोई भी संस्था संचालित करते हैं तो उसका संज्ञान हमें सरकार को देना पड़ेगा कि हम उसमें क्या गतिविधियां करते हैं उसका बाकायदा रजिस्ट्रेशन भी हम एन जी ओ का करवाते हैं, अपना संविधान भी बनाते हैं, वो भी हम रखते हैं और ये बताते हैं कि भाई इस संस्था से हम इस तरीके की गतिविधियों का संचालन करते हैं, इससे समाज सेवा का काम करते हैं और लोगों को जनहित के, जन कल्याण के काम भी करते हैं।
जी, जी जी। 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 जी।
तो उसी प्रक्रिया में मदरसा भी एक व्यवस्था है कि हम अपने समाज के जो बच्चे जो कमजोर हैं, गरीब हैं, किसान हैं और सरकारी सुविधाओं का लाभ नहीं ले सकते हैं, सरकारी विद्यालयों की बड़ी बड़ी फीसें नहीं जमा कर सकते हैं, उनको हम समाज की भी शिक्षा देंगे और अपने दीन की भी शिक्षा देंगे। और हर मजहब में चलते हैं, तमाम संस्कृत विद्यालय चल रहे हैं जहाँ शास्त्र की और वेदों वेदों का अध्ययन भी कराया जाता है, उस पर किसी को कोई आपत्ति नहीं। अब बात आ रही है कि मदनी साहब ने जो कहा कि मुझे सरकार की कोई मदद नहीं चाहिए तो ये मदनी साहब का अपना निजी विचार हो सकता है, उनको नहीं आवश्यकता है, नहीं चाहिए।
जी, अच्छा।
ये बात तो वो तय करेगा जो संस्था चला रहा है।
अच्छा।
अगर उसको आवश्यकता है तो वो सरकार के पास आवेदन करेगा कि भाई मुझे इस संस्था को चलाने में मेरे जो संसाधन है वो पर्याप्त नहीं है, इसमें मुझे एक्स्ट्रा मदद कर दी जाए। सरकार मदद कर सकती है तो ठीक है, अगर वो अपने संसाधन से चला ले रहा है तो इस पे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ बात आ रही है मंशा की, कि आप वास्तव में सरकार क्या करना चाह रही।
अच्छा,
सरकार क्या मदरसों के लिए अलग से, जबकि मदरसा बोर्ड बना हुआ, तो क्या मदरसा बोर्ड को कोई फंड देगी?
जी।
मदरसों के लिए कोई बिल्डिंग बनाने के लिए कोई स्थान अलॉट करेगी? और क्या उसके पाठ्यक्रम और अच्छी सुविधाएं हो, वहाँ कुर्सी मेजें हो, वहाँ बैठने की व्यवस्था हो, लाइब्रेरी हो, वहाँ पर किताबें दी जाए और वहाँ पर कंप्यूटर अलॉट किया जाए, क्या ऐसी व्यवस्था सरकार देना चाहती है?
जी।
तो यहाँ पर भ्रम है कि सरकार करना नहीं चाहती है।
अच्छा।
सरकार सिर्फ मदरसों को टारगेट करके और एक माहौल बना करके चुनावी राजनीति का लाभ लेना चाहती।
अच्छा।
एक तरफ भारतीय जनता पार्टी के लोग ये कहते हैं कि हम सबको साथ लेके चलने की बात करते हैं, सबका विकास की बात करते हैं, हम राष्ट्रवाद की बात करते हैं, और वहीं इस देश के बीस से पच्चीस परसेंट की आबादी जिसको आप अल्पसंख्यक कहते हो, इनको इग्नोर करने की बात करते हो, इनको स्पेशल टारगेट करने की बात करते हो, ऐसा माहौल बनाता ही क्यों है?
अच्छा। जी हम्म जी जी हम्म हम्म
मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है कि आज भारतीय जनता पार्टी और सरकार की मंशा है क्या, ये करना क्या चाहते हैं?
अच्छा। जी।
आप सचमुच मदद करना चाहते हैं तो प्रोपेगेंडा की आवश्यकता नहीं।
जी।
आप मदरसा बोर्ड बनाओ, मदरसा बोर्ड को एक फंड एलोकेट करिए और बोर्ड जो जो संस्थाएं चल रही हैं उनके पास आंकड़े, उनको अपने तरीके से मदद करेगा।
जी।
किसको बिल्डिंग की आवश्यकता है, किसको किताबों की आवश्यकता है, किसको फर्नीचर की आवश्यकता है, लाइब्रेरी की आवश्यकता है, कंप्यूटर की आवश्यकता है, वो सब चीजें करने की जरूरत है।
जी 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 जी
तो मुझे लग रहा है अभी तक सरकार की कोई ऐसी पहल नहीं आई है कि सरकार ने कोई फंड एलोकेट किया हो।
अच्छा ठीक।
लंबे समय से देख रहे हैं कि शिक्षकों की तनख्वाह नहीं दी जा रही, उर्दू शिक्षकों की तनख्वाह नहीं दी गई, उर्दू शिक्षकों की लंबे समय से भर्ती नहीं की गई।
जी जी जी
नेताजी की सरकार में उर्दू शिक्षकों की भर्ती की गई थी।
जी
तो ऐसी बहुत सारी समस्याएं हैं।
जी
अगर सरकार नेक मंशा से कोई काम करे तो उसका स्वागत किया जाना चाहिए, लेकिन यहाँ सरकार की मंशा ठीक नहीं है।
जी ठीक है, ठीक है भाई। हमारे साथ प्रवक्ता रालोद में अंकुर भाई बैठे हुए हैं। अंकुर भाई, भाई रालोद की क्या प्रक्रिया है भाई, क्या प्रतिक्रिया रहेगी इस पर कि अगर आधुनिकीकरण किया जा रहा है मदरसों का, विकास चाहती है सरकार, कुछ बेहतर कदम उठाना चाहती है, तो फिर विरोध क्यों?
जी
समर्थन दे दीजिए भाई, अगर कोई अच्छा पहल हो रही है। आमिर भाई और नितिन भाई तो बोल रहे हैं कि मन से ही ठीक नहीं है, टारगेट कर रही है, आपकी क्या राय है?
गौरव भाई देखिए, सबसे बड़ी बात है कि राष्ट्रीय लोकदल जो है वो सदैव आधुनिकीकरण या गरीब बच्चों का जिनके पास पढ़ाई के लिए साधन संसाधन नहीं है, अगर उनको कोई भी सुविधा मिल रही है तो हमेशा उसकी पक्षधर रही है।
हम्म हम्म ठीक है।
और इसीलिए इसीलिए आप देखिए, जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने अभी आर्मी और डिफेंस सर्विसेज में चार साल की स्कीम अग्निपथ और अग्निवीर को लागू किया तो राष्ट्रीय लोकदल ने उसका विरोध किया, क्योंकि रीजन ये है कि जिस समय आप ऐसी स्कीम्स को लेके आते हैं जो आम आवाम के विरोध में है या जिससे आम इंसान को नुकसान हो रहा है और देश की अस्मिता पर संकट की संभावना रहती है, हर उस पद्धति का हम लोग विरोध करते हैं।
हम्म हम्म जी।
अब जहां तक सवाल है मदरसों के आधुनिकीकरण का या माननीय मदनी जी के स्टेटमेंट का, तो ये उनका अपना व्यक्तिगत विचार है, उनने अपने व्यक्तिगत सम्मेलन में इस विचार को दिया है और उनके द्वारा जो आज उनकी कम्युनिटी का या उनकी कौम का जो सम्मेलन बुलाया गया है उसमें अगर उनने कोई विचार दिया है और उस विचार से प्रदेश या प्रदेश या राष्ट्र की अस्मिता को लेकर अगर इतना बड़ा कोई तूफान खड़ा होता है या संकट खड़ा होता है तो ये भारतीय जनता पार्टी प्रदेश और सेंट्रल की सरकार में वो एक्शन ले, वो ये साबित करे कि माननीय मंत्री जी का जो विचार है वो गलत है और उसका कोई बहुत बड़ा दुष्प्रभाव होने वाला है।
जी। जी। जी
भाई उनने अगर ये विचार व्यक्त किया है तो ये उनका अपना अंतर्निहित विचार है, ये उनकी अपनी सोच है और उनकी अगर ये सोच गलत है तो भारतीय जनता पार्टी साबित करके दे कि ये गलत है, और अगर भारतीय जनता पार्टी इस चीज को गलत नहीं साबित कर सकती है तो मुझे नहीं लगता कि उस पर किसी भी राजनीतिक दल को टिप्पणी करनी चाहिए।
जी जी अच्छा ठीक है अंकुर भाई, ठीक है। तकी भाई हमारे साथ मौजूद। तकी भाई, भाई अंकुर भाई ने तो बहुत स्पष्ट बात अपनी कह दी है कि निजी बयान और भारतीय जनता पार्टी का कोई दिक्कत है तो उसका कार्रवाई कर सकती है। आम आदमी पार्टी, आपकी क्या राय है, कैसी, किस तरह इस बयान को देखेंगे और किस तरह इस सम्मेलन को देखेंगे? अधिवेशन किया गया और यहाँ पर नौ प्रस्ताव पास किए गए, जिसमें एक प्रस्ताव ये भी था कि निजामी जो तालीमी पद्धति है वह चलती रहेगी और आधुनिकीकरण की हमको जरूरत नहीं है।
देखिए, बहुत अच्छा शेर है। हम उन सारी किताबों को काबिले ज़ब्ती समझते हैं हम उन सारी किताबों को काबिले ज़ब्ती समझते हैं जिनको पढ़ के बेटे बाप को खपती समझते हैं।
जी। अच्छा,
ये भारत का संविधान बाबा भीमराव अम्बेडकर ने लिखा था, जिनको स्कॉलर ऑफ the world कहा गया था, जो न्याय मा, मा, के मामले में, कानून के मामले में पूरे देश के बाप हैं।
अच्छा।
और भारतीय जनता पार्टी के लोग उनके पैरों के नाखून के बराबर नहीं।
अच्छा।
उन्होंने कुछ सोच समझ के प्रावधान किया होगा, कुछ सोच समझ के शरीयत कानून को लागू किया होगा, उसकी परमिशन दी होगी। आज भारतीय जनता पार्टी को सिविल कॉमन ये सिविल कोर्ट को कॉमन सिविल कोड के पीछे पड़ी हुई है। इनको समय बिताना है, ये जो सही मुद्दे उनकी बात नहीं कर पा रहे हैं। इन्होंने गुजरात सुनिए, इनको इन्होंने गुजरात में लिबर्टी ऑफ स्टैचू बनाया, सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्मदिन है, उन्होंने बनाया उसके ऊपर बहुत बड़ा सा, लेकिन उसी गुजरात के अंदर एक पुराने पुल के, के टूट जाने से एक सौ चालीस लोग मर गए।
सही मुद्दा कौन सा है
देखिए, देश को क्या चाहिए, दे क्या रहे हैं।
अच्छा।
अगर ये कह रहे हैं कि हमें मदरसों का मदरसों का अधिग्रहण करना चाहिए, तो आप बताइए बजट क्या है? आप पचास करोड़ रुपए पचास करोड़ रुपए में क्या उत्तर प्रदेश के सारे मदरसों का सुदृढ़ीकरण हो जाएगा? कितना पैसा खर्चा होना है हर आप देखिए, आज की डेट में बताना चाहता हूँ, जो जो उत्तर प्रदेश के अंदर जो मदरसे हैं उनकी हालत सरकारी स्कूलों से बेहतर है।
जी। अच्छा।
और वो प्राइवेट चल रहे हैं, उनके पास कमरे हैं, उनका फर्श बना हुआ, उनके पास फर्नीचर वगैरह भी है, लेकिन आज की सरकारी स्कूलों में जो जो भी सरकार पैसा देती है सब खा लिया जाता है, सही से खर्च नहीं होता।
अच्छा।
दूसरी बात, बीजेपी जो शिक्षा जो कह रही है वो शिक्षा सबको देगी। अगर मदरसा बोर्ड के अंदर पैसा गया, बीजेपी का रहा, तो वो जो फ्री में बच्चों को शिक्षा मिल रही है मदरसा बोर्ड के अंदर, वो शिक्षा मिलना भी नहीं नसीब में आएगी, बीजेपी ऐसा कर देगी।
अच्छा। अच्छा।
कम से कम आज वहाँ एक गरीब का बच्चा, बढ़ई का बच्चा, छोटी दुकानदार का बच्चा वहां जाके पढ़ तो रहा है।
अरे इनके बयान की बताइए, बयान समर्थन करते हैं कि विरोध करते हैं?
देखिए, जब भारतीय जनता पार्टी ने किसी व्यक्ति विशेष को, किसी जाति विशेष को, किसी धर्म विशेष को इतना प्रताड़ित किया है, इतना उसको परेशान किया है, तो व्यक्ति कहेगा भाई हमें आपकी मदद नहीं चाहिए।
अच्छा, अच्छा, अच्छा।
हम इतने सालों से लगातार अकेले रहे, अपने दम पर रहे, खड़े रहे। मदद देने का तरीका होता है।
अच्छा।
आपको लोगों को कॉन्फ्रेंस में लेके, समुदाय कॉन्फ्रेंस में लेके, धर्म को कॉन्फ्रेंस में लेके बात करनी है। एक तरफ तो सारे राजनीतिक बयान जो आते हैं आपके मुसलमान विरोधी होते हैं, लगातार मुसलमानों को आप टारगेट करते रहते हैं।
अच्छा। अच्छा,
इतना अगर हिंदुस्तान हिंदुस्तान करते हैं आप, इतना मुसलमान देश आगे बढ़ जाता
अरे तो आप आप सौहार्द की बात को समर्थन क्या करते हैं, समर्थन क्या करते हैं? अगर वहां पर मोहन भागवत अगर इलियासी से मिल लेते हैं तब भी आपको दर्द हो जाता है। भाई अगर इस सौहार्द की भावना पनप रही है तो समर्थन कर दीजिए इसका, क्या बुराई है भाई?
देखिए, सौहार्द तो हम सौहार्द तो हम देखिए नहीं, हम बता रहा हूँ आपको,
अगर हिंदू मुस्लिम मिल रहे हैं तो क्या दिक्कत है उसमें भाई?
यही तो भाजपा चाहती थी, हिंदू मुस्लिम मिले।
एक अरविंद केजरीवाल ने कहा कि भारत के नोटों पे लक्ष्मी गणेश की फोटो होनी चाहिए।
हाँ हाँ जी।
भारतीय जनता पार्टी के सीने में सांप लौट गया और सब लोग उसके खड़े हो गए।
अच्छा, जी।
अब सबको, सारे चैनल्स को, सारे बीजेपी के लोग सेकुलर सेकुलर की दुहाई कर दे रहे हैं।
हम्म।
वही बीजेपी के लोग, संघ के लोग जो हमेशा सेकुलर के विरोध रहे और कहा सेकुलर वर्ड तो बड़ी बाद में आया था, संशोधन के बाद किया गया था।
जी जी
मूल संरचना में, मूल धारणा में जो है वो सेकुलर वर्ड नहीं था। आज वही बीजेपी सेकुलर सेकुलर कर रही है। भाई हम तो हमेशा से कह रहे हैं सारे धर्मों को साथ में लेना चाहिए। क्या मोहन भागवत के उनसे मिलने से क्या ये संदेश हो जाता है?
भारत तो हुआ था, उसका विरोध हुआ था।
भारत हमेशा से सर्वधर्म को साथ में लेके चलने के पक्षधर रहा है। भारत ने हमेशा लोकतांत्रिक व्यवस्था के अंदर सेकुलरिज्म को बढ़ावा दिया है।
अच्छा।
और हमेशा से आर एस एस जो है शुरुआत से भी, जब भारत पाकिस्तान का बंटवारा नहीं हुआ, सबसे हिंदू महासभा जो है दो दे, देश सिद्धांत की थ्योरी लेके आई।
अच्छा।
और लगातार मुसलमानों को टारगेट करती रही।
अच्छा।
आज भी बीजेपी के जितने बयान सुन लीजिए आप, उसके अंदर ज्यादातर बात जो है क्या होती है,
हाँ। अरे भारत जब आजाद हुआ तब मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा था।
बिल्कुल।
कैसी बात कर रहे हैं हम तो?
हिंदू महासेना, हिंदू महा, दो,
भारत को आजाद कराने में दोनों धर्मों की महत्वपूर्ण भूमिका रही भाई।
दो देश की सिद्धांत थ्योरी लाने वाले हिंदू महासभा के लोग थे और यही हिंदू महासभा जिन्ना के साथ चुनाव भी लड़ी थी।
अच्छा।
और महाराष्ट्र में सरकार सुंदर सरकार ही बनाई थी।
अच्छा।
यही लोगों ने देश को बांटने में सबसे अहम भूमिका निभाई है। यही लोगों ने देश के अंदर द्वेष पैदा किया है, लोगों के अंदर को लोगों को भड़काया भावनाओं को, और ये लोग सही मुद्दों पर।
तो, तो आपका कहना यह है कि बीजेपी मुसलमानों की विरोधी पार्टी है, ये कहना जा रहे हैं।
आज भी बीजेपी बीजेपी का क्या है? बीजेपी की आज की डेट में गुजरात के अंदर एक सौ बयालीस लोग बह गए, मर गए, मर गए।
अरे वो वो मोरबी पुल छोड़ दीजिए, ये तो बीजेपी बीजेपी मुसलमानों की विरोधी पार्टी है क्या?
अगर बीजेपी सही जगह पे खर्चा करती है, विकास का मॉडल, विकास का मॉडल जो आप कहते हैं गुजरात का कि हम सत्ताईस साल से गुजरात का विकास कर रहे हैं, ये विकास है गुजरात का।
जी हम्म अच्छा।
और उसके ऊपर बीजेपी जो है के लोग कह रहे हैं कि उल्टा दूसरी पार्टियों के ऊपर भ्रष्टाचार का आरोप लगा रहे हैं।
अच्छा।
जो बीजेपी इतना भ्रष्टाचार में लिप्त है, उस भ्रष्टाचार को छुपाने के लिए वो मुसलमान शब्द का इस्तेमाल सबसे ज्यादा करती है।
अच्छा, अच्छा, जो पसमा अच्छा पसमानदा सम्मेलन कराता है उससे भी दिक्कत होगी फिर आपको।
मुसलमानों को लेके आती है आगे। देखिए अब पसमानदा सब, आप ये कह रहे हैं कॉमन सिविल कोड करिए, सबको एक साथ लाइए, और पसमानदा समाज के कार्यक्रम करा रहे हैं।
अभी नहीं तो अगर
पसमानदा समाज तो बांट रहे हैं लोगों को आप जाति में, और किस लिए कर रहे हैं आप?
अच्छा अच्छा अच्छा, अगर अगर गले लगाने प्रयास कर रही है तो वो भी आपको राजनीति नजर आ रही है।
भाई गले लगा के आप प्रयास करिए, उन लोगों को फिर बीजेपी से निकालिए जिन्होंने हिंदू विरोधी बातें करी हमेशा।
अच्छा।
जो अभी अभी आपके सामने आमिर साबरी साहब ने क्या बयान दिया योगी साहब, योगी जी का, आज आपने उनको मुख्यमंत्री बना दिया ऐसे लोगों को, और प्रज्ञा ठाकुर को आपने सांसद भेज दिया जिनको ऊपर आतंकवाद के केसेस लगे।
जी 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 अच्छा, जी।
तो आप अगर बहुत ज्यादा मुसलमानों से प्यार करते हैं और आपने आपने उत्तर प्रदेश में एक उत्तर प्रदेश में एक उत्तर प्रदेश में सुनिए, पिछली बार जब योगी सरकार आई थी उन्होंने एक टिकट मुसलमान को नहीं दिया था उत्तर प्रदेश में।
अरे मेल मूल मुद्दा बताइए, मूल मुद्दा बताइए, मूल मुद्दे पे आइए ताकि भाई ताकि भाई मूल मुद्दा बताइए किस तरह देखते हैं। जी हम्म हम्म
जब से पूछा गया कि आपने इतनी सीटें, चार सौ तीस सीटों में एक टिकट मुसलमान को क्यों नहीं दिया, तो
जी
इस बार भी कौन सा
इन्होंने कहा इन्होंने कहा कि मुसलमान इस लायक नहीं कि जीत पाए।
जी कौन भाई बयान दिया था भाई, हमें तो नहीं पता है।
ये बीजेपी के लोगों ने कहा था।
कैसी भाई आप बयान सुने थे क्या?
साबरी साहब से पूछिए आप, क्या कहा, ये नहीं कहा था कि मुसलमान इस परिस्थिति में नहीं है कि चुनाव जीत पाए।
जी अच्छा
देखिए गौरव भाई,
इन्होंने एक टिकट नहीं दिया।
जी जाओ जवाब लेते हैं
आज इन्होंने पूछिए, इन्होंने कितने विधानसभा के अंदर
गौरव जी
जी, जवाब ले
कितने मुसलमानों को टिकट दिया।
आप हमसे सवाल करिए तब मैं
आज भी
चल ठीक है, जवाब ले
बोलूँ।
उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश जहां मुसलमानों की आबादी काफी ज्यादा है, और सौ सीटों पर मुसलमान के वोट प्रभावित करता है।
जवाब ले लें जवाब ले जवाब ले लें।
इन्होंने कितने मुसलमानों को वोट दिया?
कौन सी पार्टी कौन सी पार्टी मुसलमान टिकट ज्यादा देती है, उस पार्टी का नाम बता दीजिए।
अरे किस और पार्टी तो दिया, कांग्रेस ने दिया, समाजवादी पार्टी ने दिया, बसपा ने दिया, बीजेपी ने कितने लोगों को टिकट दिया?
अच्छा,
और बीजेपी के अंदर जो मुख्य पोस्ट है, जो उनके मुख्य पोस्ट है, उसके अंदर कितने मुसलमान?
आम आदमी पार्टी ने कितने मुसलमानों को टिकट दिया था?
आम आदमी पार्टी ने काफी मुसलमानों को टिकट दिया था।
संख्या बता दीजिए।
संख्या आप देख लें, हमने बीस दस पंद्रह परसेंट लोगों को टिकट दिया था।
क्या सौ क्या संख्या सौ रही थी? अच्छा।
और हमने इस कभी भी टिकट देने में हिंदू मुसलमान का पहलू नहीं देखा। हमने देखा कोई चुनाव जीत सकता नहीं जीत सकता, बिल्कुल जग जाहिर है सबके सामने।
बीजेपी देखती है ठीक है, ठीक है, भाई लेता हूँ, ठीक है ठीक है, कैसी भाई जवाब ले लूंगा, भाई लेता हूँ, कैसी भाई जवाब दीजिए।
और लोग से पूछिए।
देखिए गौरव जी मैं तो अंकुर जी का धन्यवाद देता हूँ कि कम से कम उन्होंने मदनी साहब के बयान को कहा कि ये उनका व्यक्तिगत बयान
जी, जी। नितिन भाई भी बोले थे जी जी,
विकास के साथ है, डेवलपमेंट के साथ और आधुनिक शिक्षा के साथ में लेकिन हमारे जो आम आदमी पार्टी के साथी हैं उन्होंने सीधे सीधे ये कहा कि जो प्राइवेट मदरसे हैं उनकी स्थिति सरकारी मदरसों से, मान्यता प्राप्त मदरसों से अच्छी।
जी, जी। जी,
सरकारी स्कूलों से,
मैं आपको बता दूं करीब सोलह हजार मदरसे।
अरे आप स्कूलों की बात कर रहे हैं,
सरकारी स्कूलों की बात कर रहा हूँ। सरकारी स्कूल जो गांव में है उनकी छतें फट रही हैं, उनमें प्लास्टर नहीं है, बिजली नहीं है, पानी नहीं है। आप सुने सुना नहीं ना ठीक से
भाई, इनका कहना यह है कि जो प्राइवेट मदरसे हैं उनकी स्थिति सरकारी स्कूलों से बेहतर है।
एक साथ कहने इनको समय दे दीजिए और दस या आधे घंटे की जो डिबेट बची इनको दे दीजिए।
जी बोले जी जी,
ये अपनी बात पूरी कर ले, एक दो मिनट हमको दे दीजिए।
आप डिबेट में पॉइंट को से सुनते नहीं है और गलत तथ्यों को पेश करते हैं।
जी,
आप बहुत बड़े विद्वान हैं, बहुत काबिल इंसान है ना।
बिल्कुल है, विद्वान है, हम विद्वान हैं
जी।
अपना समय भी आपको दे रहा हूँ
जी। बोलिए तो कैसे बोलिए, बोलिए कैसे भाई, बोलिए बोलिए कैसे भाई बोलिए।
देखिए, पहली बात तो ये है कि तकी साहब ने एक भी आपके प्रश्न का जवाब नहीं दिया गुजरात चुनाव पे लेके गए, वहां पे जो हादसा हुआ उसकी समीक्षा हो रही है।
जी।
जहां पे सौ लोगों की क्षमता हो वहां पे अगर छह हजार लोग पहुंच जाएंगे तो क्या होगा कोई भी झूला होगा टूट जाएगा, कोई भी गाड़ी होगी डिसबैलेंस हो जाएगी।
जी जी? जी।
अच्छा,
टिपलिंग पे रोक किस लिए है दो अगर मोटरसाइकिल पे, दोपहिया वाहन पे दो लोगों की क्षमता के लिए रखा गया है, बैठने तो पांच लोग बैठ जाते हैं हमने देखा बुर्का पहने हुए पांच पांच लोग बैठ करके जाते हैं फिर आप कहिए कि उसका चालान क्यों हो जाता है, बाकी लोग चालान क्यों नहीं होता है तो आपको हर चीज हिंदू मुस्लिम की दृष्टि से इसलिए दिखाई दे रही है क्योंकि भविष्य में चुनाव है और आपका सारा की सारा बयान केवल चुनाव पे केंद्रित है आप भी बद्री साहब की तरीके से इन बच्चों के दुश्मन हैं अगर ये आम आदमी पार्टी का बयान है तो आम आदमी पार्टी दुश्मन है और अगर तकी साहब का यह बयान है तो तकी साहब इन बच्चों के भविष्य के दुश्मन हैं, और जो बच्चों के भविष्य का दुश्मन है वो राष्ट्र का दुश्मन है, क्योंकि यही बच्चे कल का भविष्य है।
जी? जी। जी। जी? जी जी, जी। जी जी। जी, हाँ।
यही मैंने आपको पहले स्टेटमेंट में कहा दूसरी बात सुनिए,
जी।
इन्हीं बच्चों को आप आतंकवादी कहते हैं, मदरसों में जाते आतंकवादी होते हैं।
जिस प्रकार से इन्होंने हर बात को हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम करके कहा, सोलह हजार मदरसे संचालित हैं जो कि सरकार के द्वारा अनुदानित है, सरकार उनकी पूरी सहायता करती है।
जी, जी, जी।
और अभी जो सर्वे की रिपोर्ट आई है, सर्वे क्यों हुआ, आवश्यकता क्यों आन पड़ी, जब बाल संरक्षण आयोग जिलों में गया और जिलों के जो मदरसे थे वहां पे गया, वहां पे लोगों की समस्याएं सुनी।
जी।
एक कमरे में बच्चे और बच्चियां एक साथ, एक बाथरूम, पता चला कहीं कहीं एक भी बाथरूम नहीं है, पंखा भी नहीं है, टॉयलेट भी नहीं है, और भयंकर गर्मी में बच्चे सड़ रहे हैं।
जी।
एक कमरे जिसमें क्षमता चार लोगों की बैठक की नहीं, वहां पच्चीस पच्चीस बच्चे जो है गाय भैंसों बकरियों मुर्गियों की तरीके से भरे पड़े हैं और उनसे अनुदान ले रहे हैं अलग अलग संस्थाओं से तमाम सारी।
जी जी।
ठीक है, सरकार से अनुदान नहीं ले रहे, लेकिन अनुदान लेने के लिए बच्चों के साथ, बच्चों के भविष्य के साथ अगर खिलवाड़ हो रहा है तो इसका विरोध हर एक पार्टी को करना चाहिए।
जी।
केवल ये भारतीय जनता पार्टी का विषय नहीं है, ये सरकार का विषय है। जो सरकार हो उसको उसको इसके पहले जो सरकारें थी, ये काम इसके पहले उन सरकारों को करना चाहिए था। ये सरकार की जिम्मेदारी है। भारतीय जनता पार्टी सरकार में भारतीय जनता पार्टी उस जिम्मेदारी का निर्वहन कर रही है। और अभी दो हज़ार बाईस के बजट में सरकार ने सात हजार करोड़ सात सौ करोड़ रुपए की व्यवस्था की है मदरसों के आधुनिकीकरण के लिए।
अच्छा।
और इसी तरीके से दो हज़ार इक्कीस और दो हज़ार बाईस में जो अरबी फारसी मदरसे चल रहे हैं उनके लिए चार सौ उन्यासी चार सौ उन्यासी करोड़ रुपए सरकार इशू कर चुकी है मदरसा बोर्ड को, जो मदरसों को वितरण हो चुका है। तो अगर सरकार भी व्यवस्था कर रही है, अगर आपका ठीक है आप सहायता मत लीजिए, ठीक है आप जो है उसका रजिस्ट्रेशन भी मत कराइए, लेकिन ये कहना कि केवल और केवल दीनी तालीम जैसे चल रही वैसे चलती रहेगी, ये हमारा पर्सनल विषय है, पर्सनल विषय नहीं होता है। आप पेड़ लगा सकते हैं, पूरी बाग लगा सकते हैं, लेकिन कटवा नहीं सकते पेड़। क्यों नहीं कटवा सकते हैं? क्योंकि उसका असर हर एक नागरिक पे पड़ेगा, क्योंकि वो ऑक्सीजन जो देते हैं वो आपके कमरे में बंद नहीं रहती है, वो ऑक्सीजन सब तक पहुंचती है।
जी
इसलिए पेड़ों की कटान पे रोक है। आपका अपना निजी पेड़ हो ना, तब भी आप बिना परमिशन के नहीं काट सकते हैं। ऐसे ही अगर किसी व्यक्ति पर मुकदमा किसी व्यक्ति ने लिखाया, उस व्यक्ति के चाहने पे भी मुकदमा खत्म नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि वो समाज के प्रति अपराध है। कोई व्यक्ति किसी के साथ तीन सौ छिहत्तर कर दे, कोई व्यक्ति किसी की हत्या कर दे, तीन सौ दो कर दे, हत्या का प्रयास का मुकदमा हो, ये कंपाउंडेबल ऑफेंस नहीं है, यानी कि समनीय धारा नहीं है, यानी कि ये जिस व्यक्ति ने मुकदमा लिखाया है, अगर वो विड्रा भी कर ले मुकदमा कि हम नहीं चाहते इसको सजा मिले, तब भी उसके खिलाफ मुकदमा चलता रहेगा। क्यों? क्योंकि आपका व्यक्तिगत मामला नहीं है। जो व्यक्ति अपराधी मानसिकता का है उसने पूरे समाज के साथ अपराध किया है, इसलिए उसको सजा भी मिलती है आपके ना चाहते हुए भी। वैसे ही इन बच्चों का भविष्य देश का भविष्य है। ये आपकी व्यक्तिगत प्रॉपर्टी नहीं है कि हमारा मदरसा है, हम अनुदान नहीं लेंगे। अनुदान मत लीजिए, आप रजिस्ट्रेशन मत कराइए, लेकिन अगर आधुनिक शिक्षा की बात हो रही है, आधुनिक शिक्षा आपको देनी पड़ेगी। वहां पे physics, chemistry, zoology, botany math आपको चालू करना पड़ेगा। चार घंटे अगर मदरसा चलता है, चार घंटे में तीन घंटे आप दीनी तालीम दीजिए, लेकिन एक घंटे उन बच्चों को आधुनिक शिक्षा भी दीजिए। ये सरकार का उद्देश्य है और इसके आधुनिकीकरण के लिए सरकार ने तमाम सारी योजनाएं बनाई है। मैं तो एक दो चीजें बता रहा हूँ यहाँ पर आपको केवल, क्योंकि छोटी सी डिबेट है, इसमें सारी चीजें नहीं आ सकती।
ठीक है,
अगर सिर्फ और सिर्फ मदरसा बोर्ड की बात करें तो हमें लगता है जो घंटों अधिकारियों की मीटिंग होती है, हर महीने मीटिंग होती है, तो क्या एक घंटे डिबेट में वो सारी चीजें सिमट के आ जाएंगी? नहीं आ जाएंगी। लेकिन हाँ, जो लोग इन बच्चों की आधुनिक शिक्षा का विरोध करते हैं वो उनके भविष्य का दुश्मन है, उनके माँ बाप के दुश्मन है और इस देश के दुश्मन है। मैं स्पष्ट रूप से फिर कहता हूँ।
ठीक है, आमिर साहब कुछ बोलना चाहेंगे?
भाई गौरव जी, बड़ा दर्द है हमारे भाजपा के प्रवक्ता केसी जैन साहब को मुस्लिम बच्चों को लेकर के।
अच्छा।
पहली बात तो मैं इनकी इस बात का जवाब दे दूं कि इन्होंने गुजरात के पुल के ऊपर जो कहा है कि गुजरात के पुल पर अगर सौ की कैपेसिटी थी और पाँच सौ चढ़ गया तो जाहिर सी बात है टूटेगा। लेकिन शायद इनको ये मोदी जी का बयान पश्चिम बंगाल के चुनाव वाला याद नहीं है कि पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के लिए उन्होंने क्या आप शब्द कहे थे एक पुल टूटने के ऊपर कि वो भगवान ने भी संदेश दे दिया है कि वो दे दिया है कि वो टूट गया, वो बह गए। शायद वो आप जैन साहब वो उनका पुल का ब्रिज, अरे सुन लीजिए ब्रिज, अरे चीखिए नहीं, सुन लीजिए, वो ब्रिज टूट गया और वो ब्रिज बह गया, वो ममता ऐसा कर देगी, ऐसा कर गई, इन शब्दों के साथ मोदी जी ने संबोधित किया था ममता बनर्जी को।
ब्रिज के ऊपर एक दिन डिबेट रख लेंगे, ब्रिज पे डिबेट हो जाएगी। भागिए मत, भागिए मत आप। और आपने आजम खान को कहा, आपने कहा आजम खान को कोर्ट ने जबरन सजा दे दी है।
दूसरी बात, मदर, अरे चिल्लाइए नहीं, सुन लीजिए, मदरसों की जहां बात तक बात कर रहे हैं, शर्म आनी चाहिए आपको झूठ बोलते हुए कि
पहली बात तो कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट है ये, कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट है ये मानसिकता है समाजवादी पार्टी की। समाजवादी पार्टी न्यायालय
आमिर
आप योगी
को नहीं
साहब, आमिर साबरी भाई
सरकार
मानती, आप कहिए
बोल रहे हैं,
मुस्लिम बच्चों की हमदर्द है।
वहां पे भी आप चालू कर दीजिए, वहां पे भी कोर्ट में
अरे शर्म आनी चाहिए, मुसलमानों की हमदर्द है। उत्तर प्रदेश जैसे
आमिर साबरी भाई बोल रहे
भी
बड़े सूबे में
हैं।
शरीयत कानून लागू कर दीजिए आप।
आप एक कैबिनेट मंत्री मुसलमान नहीं दे सके, इससे बड़ी शर्म की बात और क्या हो सकती है।
अपनी बाप की बपौती आपकी क्या है कोर्ट? न्यायालय किसी के बाप की बपौती है क्या?
अरे जैन साहब छोड़ दीजिए, आपको शर्म नहीं आती है।
भारत देश के संविधान को नहीं मानते आप, भारत देश के कानून को आप नहीं मानते।
आप लोग झूठ बोलने में माहिर हैं, झूठ बोलने में माहिर हैं आप लोग, झूठ बोलने में माहिर हैं, झूठ बोलने में माहिर हैं।
आप कहते हैं आजम खान ने कुछ गलत नहीं कहा, आजम खान ने गलत नहीं कहा, ऐसे ही कोर्ट ने सजा सुना दी तीस साल की।
चिल्लाने से काम नहीं चलता है जैन साहब, सुन लीजिए, चिल्लाने से काम नहीं चलता है।
आजम खान ने आजम खान को चार साल की सजा
जी
आपके उत्तर प्रदेश के मंत्री
ऐसे ही मिल गई, कोर्ट ने सजा सुनाई
जी
गंगा जल को, गौमूत्र को गंगा जल से बेहतर बता रहे हैं,
है। भारतीय जनता पार्टी के विधायक सांसद ने सजा नहीं सुनाई है।
जी
आपको शर्म आनी चाहिए।
भारतीय जनता पार्टी के योगी
गौमूत्र गंगा जल से बेहतर है।
जी
गंगा की सफाई में हजारों करोड़ रुपए आप लगा गए, गंगा जी की सफाई पांच इंच नहीं हो पाई।
आदित्यनाथ जी ने सजा नहीं सुनाई है, मुख्यमंत्री की सजा नहीं है ये, और ना तो आप बचा सकते हैं, आप बचा नहीं पाएंगे उनको,
आपको शर्म आनी चाहिए। आप एक नंबर के
जी
आपके बयान उनको नहीं बचा पाएंगे।
भ्रष्ट हैं, आपकी सरकार एक नंबर की
जी
अगर बचेंगे
भ्रष्ट है। आप
ठीक है
तो कोर्ट से ही बचेंगे।
टोटल हिंदू मुस्लिम करके अपने भ्रष्टाचारों को छुपाना चाहते हैं।
जिस कोर्ट को आप नहीं मानते हैं, जिस कोर्ट
जी ठीक है
अरे क्या मानते हैं आप?
का आप कंडक्ट कर रहे हैं, उसी कोर्ट की शरण में जाना
गुजरात की बात कर रहे हैं,
जी
पड़ेगा बचने के लिए।
पश्चिम बंगाल की बात कर लीजिए, वहां भी ब्रिज टूटा
जी
आजम खां को
था।
जी
मोदी जी का बयान सुन लीजिए,
उसी कोर्ट की
जी
चल रहा है, कल से सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है,
शरण में जाना पड़ेगा जिसकी आप अवहेलना कर रहे हैं बैठ करके,
जी
मोदी जी का बयान वायरल हो रहा है,
जिस कोर्ट की अवहेलना आप
जी
कहिए मैं निकाल के सुना दूं आपको।
कर रहे हैं, जिस कोर्ट
जी
शर्म आनी चाहिए आप लोग झूठ बोलते हुए।
की आपने अवहेलना की है,
ठीक है ठीक है
आप लोगों का काम ही सिर्फ हिंदू
इसी कोर्ट की शरण
ठीक है ठीक है
मुस्लिम पर
में जाना पड़ेगा
ठीक है, हो गया
है, और इसीलिए प्रचंड
आजम खां को बचने के लिए।
हो गया हो गया हो गया हो गया हो गया ठीक है आमिर भाई, हो गया आमिर भाई हो गया, ठीक है, आमिर भाई हो गया।
बहुमत में आए हैं। कहीं किसी मुसलमान पे आज कोई हमदर्दी नहीं है। बोलते हैं आप, हमदर्द है, एक कैबिनेट मंत्री मुसलमान नहीं उत्तर प्रदेश में, यही आपकी हमदर्दी है।
ठीक है, ठीक है।
आप मदरसों को लेके बहुत बड़ा काम करने चले, मुस्लिम बच्चों को बड़े हमदर्द आपकी हमदर्दी आपके मन में आ गई है, पता नहीं कहाँ से आ गई है।
ठीक है,
टोटल आपकी राजनीति हिंदू मुस्लिम पर आप अखंड भारत की बात करना चाहते हैं, आप देश को खुद कर रहे हैं, हिंदू मुस्लिम में बांटकर।
ठीक है, हो गया, हो गया, हो गया,
तालीम के नाम पर उनको अपंग बना रहे हैं आप, अपाहिज बना रहे हैं आप,
हो गया, ठीक ठीक है,
अपाहिज आप बना रहे हैं, से बेहतर बताकर
अपाहिज बना रहे हैं आप, जिससे कि झंडा बुलंद करते रहे आपका, आपके पीछे भीड़ दिखाई दे।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया। आमिर भाई, आमिर भाई,
बूथ पे जाके झगड़ा बूथ पे जाके मारपीट करें और जेल यही बच्चे बेचारे जेल जाएंगे और आप उनसे गुंडाई करवाएंगे।
हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, जी हो गया, हो गया। नितिन भाई कुछ बोलना चाह रहे हैं, नितिन भाई बोलिए, बोलिए बोलिए।
मैं बोलना चाह रहा हूँ।
नितिन नितिन भाई क्या बोलिए?
के, के, केसी भाई बहुत तेजी से पूरा अपनी पूरी ताकत पूरी एनर्जी लगा दी कि हम कोर्ट को नहीं मानते हैं। ठीक बात है, हम सिर्फ इनसे एक बात पूछना चाहते हैं, कोर्ट जिसको फैसला कर देती है, जो जिसके खिलाफ फैसला कर देती है, उनको सरकार छोड़ करके उनका सम्मान करती है। ये कौन लोग हैं ये कोर्ट के सम्मान करते हैं? बिल्किस बानो, जिसके साथ बलात्कार करने वाले बलात्कारियों को कोर्ट ने सजा सुनाई और आप सरकार के लोगों ने उनको छोड़ करके उनको जिस तरीके से माला पहना करके सम्मानित करने का काम किया है, ये साफ
मुकदमे वापस लिए थे सरकार आने पर।
लोग कोर्ट का सम्मान
माननीय मुलायम सिंह यादव जी ने पांच सौ मुकदमे रातों रात वापस लिए थे।
लोग अपराधियों का
पहले अपनी पार्टी में झांक लीजिए, अपनी पार्टी के अंदर झांक लीजिए,
भारतीय जनता
तो
फिर ये बताइए आप, फिर ये ज्ञान कीजिए, फिर ये नॉलेज बांटिए आप।
वापस ले लिए,
पांच सौ मुकदमे मायावती सरकार में कायम हुए थे माननीय मुलायम सिंह यादव जी पर, रातों रात उन्होंने वापस लिए अपने मुकदमे।
ठीक है, हो गया। भाई भाई डिबेट खराब मत करिए आमिर भाई, आमिर भाई डिबेट खराब मत करिए, प्लीज प्लीज प्लीज, बारी बारी बोलिए। नितिन भाई बोलिए, नितिन भाई आप।
अरे आपको जानकारी, आपको भी मुलायम सिंह ने जी ने वही योगी जी ने किया है, वही केशव प्रसाद मौर्य ने भी किया है,
आमिर भाई, आमिर भाई, आमिर भाई प्लीज, आमिर भाई गलत ऐसा नहीं, गलत नहीं, गलत नहीं, आमिर भाई हो गया, आमिर भाई हो गया, ठीक है, ठीक है, आमिर भाई प्लीज, नितिन भाई अपनी बात पूरी करिए, बारी बारी बोलिए भाई, बारी बारी बोलिए, खराब मत करिए डिबेट भाई।
जी ने प्रज्ञा ठाकुर
नितिन भाई बोलिए आप।
भाई यार बहुत अच्छा, मैं तो बात बिल्कुल सामान्य कह रहा था, मुझे सुनाई भी नहीं पड़ा, इधर आमिर भाई भी बोलने लगे, कैसे बोलने लगे, पता नहीं इन लोगों ने क्या बोला है।
जी बोलिए।
मैं सिर्फ दो बातें कह रहा था
जी।
एक बात जो बार बार केसी भाई उठा रहे थे कि हेट स्पीच के मामले में आजम खान को सजा इसलिए हुई कि उन्होंने इस तरीके की बात कह दी, और चूंकि उनके बात पर आमिर भाई ने प्रश्न उठाया तो इन्होंने कह दिया कि ये तो कोर्ट का फैसला था, आप कोर्ट का सम्मान नहीं करते। मैं सिर्फ इस बात का तर्क देना चाह रहा था कि कोर्ट ने बिल्किस बानो के साथ बलात्कार करने वाले और उसके परिवार की हत्या करने वाले लोगों को सजा दी थी।
हम्म जी।
और इस सरकार ने, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने उन हत्यारों को, उन बलात्कारियों को कोर्ट के फैसले के बाद भी रिहा करने का आदेश तो सरकार का था, और सरकार ने रिहा करके उनको जिस तरीके से स्वागत करने का काम किया, माला पहनाने का काम किया है।
हम्म जी
तो मेरा सिर्फ केसी जैन से यह प्रश्न था कि क्या आप कोर्ट के फैसले का सम्मान कर रहे हैं और आपने उन बलात्कारियों को जिनको कोर्ट ने आजीवन कारावास की सजा सुनाई थी, आपने पहले क्यों छोड़ दिया और उनको जिस तरीके से हार पहना करके जिस तरीके से सम्मानित करने का काम कर रहे हैं, ये कौन लोग हैं?
जी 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 जी
और भारतीय जनता पार्टी किस हैसियत से उनका सम्मान कर रही है और किस हैसियत से उस कोर्ट के फैसले से कोर्ट की सजा को माफ करने का काम सरकार ने किस हैसियत से किया है?
जी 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 जी
ये क्या बात करना चाहते हैं, इसका जरा जवाब पूछना चाहता हूं मैं केसी जैन से।
ठीक है, ठीक है, जवाब लीजिए, फिर अंकुर भाई को लेता हूँ। चलिए जवाब दीजिए भैया, समय कम है।
सरकार की अपील के बाद में भी अगर व्यक्ति बरी करने लायक नहीं है, छोड़ने लायक नहीं है, या फिर ये भी होता है कई बार, ऐसा नहीं कि पहली बार हुआ है, बहुत से लोगों को हत्या तक के जो अपराधी हैं उनकी भी जो आजीवन कारावास टिल डेथ कोर्ट ने लिखा है, उसके बाद में भी उनको भी पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी पे तमाम सारे ऐसे अपराधियों को छोड़ा जाता है उनके अच्छे बिहेवियर पे कि अब वो सुधर गए हैं।
जी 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 अंकुर भाई मुस्कुरा रहे भाई, क्या बात है। जी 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 जी
और सजा इसलिए है कि उनके सुधार के लिए, अगर सुधार की गुंजाइश नहीं है तो फांसी की सजा होनी चाहिए।
जी जी जी
दूसरी बात ये कि जो पार्टी आतंकवादियों के मुकदमे वापस लेती रही उसका क्या है?
जी जी जी
और जब श्री अखिलेश यादव जी ने अभी
और जो पार्टी आतंकवादियों को सांसद भेज रही है उनका क्या है?
जी
बाराबंकी के आतंकवादियों के मुकदमे वापस लेने के लिए माननीय उच्च न्यायालय में अपील की तो उच्च
समय लूंगा आपको, तकरीबन जवाब जवाब दूँ, समय लूंगा आपको। जी
केसी जैन जी, इतना बताओ कि
न्यायालय ने तत्काल
जी
आप उन बलात्कारियों का जो स्वागत कर रहे
आया मुकदमा वापस नहीं लिया। उच्च न्यायालय ने
जी
हो, इसके पीछे मंशा कौन सी थी,
कहा कि नहीं, ये
जी
किसको खुश करना चाहते थे?
कोई व्यक्तिगत अपराध नहीं है, पूरे राष्ट्र के
जी
ये बलात्कारियों
प्रति अपराध है और ये
नितिन भाई की आवाज बढ़ाई जरा।
को रिहा करके उनको माला पहना करके उनका स्वागत करना, ये किस परंपरा के तहत आता है, ये किस
मुकदमे वापस नहीं हो सकते। यानी कि अगर मुकदमा वापस लेने की गुंजाइश नहीं है तो
जी
राष्ट्रवाद के तहत आता है, किस देशभक्ति के तहत आता है?
न्यायालय भी मुकदमा वापस नहीं ले।
आप
जी
अगर वहां पे गुंजाइश थी
राष्ट्रवादी लोग हो ना, देशभक्त लोग हो, तो ये
जी
तभी वो मुकदमा वापस हुआ होगा।
बलात्कारियों का सम्मान करके कौन सा
जी
और दूसरी बात यह है,
राष्ट्रवाद आप दिखाने की कोशिश कर रहे हो?
जी जी
आज का जो विषय है, विषय है कि बच्चों को आधुनिक शिक्षा दी जाए, जो मदरसे उनकी उन बच्चों को भी आधुनिक शिक्षा दी जाए।
जी जी
मैं ये नहीं कहता हूं कि मदनी साहब का जो मदरसा है जिससे करीब पैंतालीस हजार मदरसे अन्य संचालित हो रहे हैं, वो बिल्कुल सरकार से कोई सहायता ना ले।
जी जी जी
हम नहीं कहते वो रजिस्ट्रेशन भी कराएं, हम ये नहीं कहते सरकार से मान्यता भी ले, लेकिन उनको ये चाहिए कि बच्चों की तालीम, बच्चों के भविष्य को ध्यान में रखते हुए जो दीनी तालीम है उसके साथ साथ आधुनिक शिक्षा को उसमें जोड़
जी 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 जी
बड़ा दर्द है जैन साहब आपको
ले। इसमें हमने कौन सी
जी ठीक
मदरसे के बच्चों को,
गलत बात कर दी,
है
मदरसे के बच्चों को लेकर सारा दर्द आप ही को है
इसमें पार्टी कौन सी गलत बात कर
जी
वाकई।
रही है, इसमें सरकार कौन सी गलत बात कर रही है।
जी ठीक है
सही बात है।
नहीं, बड़ा दर्द है आपको मदरसे के बच्चों को लेकर के, बड़ा कमाल आप बड़े मुस्लिम भक्त होते चले जा रहे हैं दिन पे दिन।
ठीक है ठीक ठीक है ठीक है ठीक है। अंकुर भाई अंकुर भाई अंकुर भाई, अंकुर बहुत देर से मुस्कुरा रहे हैं। आमिर भाई, अंकुर भाई कुछ बोलना चाह रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं बहुत देर से हम देख रहे हैं
अब अस्सी बीस की बात नहीं करेंगे भाई, ये अब इनको पूरा राष्ट्र समझ में आ गया है।
जी। अंकुर भाई आप पूछे थे।
अब हिंदुत्व की बात नहीं करेंगे, पार्टी खत्म हो गई हिंदूवादी,
अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है
देखिए मैं
राष्ट्रवादी पार्टी हो गई।
ठीक है ठीक है ठीक है, अच्छी बात है ना नितिन भाई, अच्छी बात है मेरे ख्याल से तो ये तो जी, अगर
भाजपा के हमारे भाई जो है
बहुत
अगर
जी जी,
अच्छी बात है, स्वागत योग्य है।
ऐसा हो रहा है जी। भाई वो तो वो तो सबका साथ सबका विकास की बात कर रहा है जी, बोलिए
लेकिन भाई बोल
नितेन भाई,
जी
गौरव गौरव भाई शांतिपूर्वक बात तो रख लेने दीजिए।
अभी किसी मुस्लिम ने कहा होता हनुमान जी दलित हैं, दलित थे तो बड़ा बवाल हो गया होता।
जी जी बस ठीक है ठीक ठीक है आमिर भाई, ठीक है आमिर भाई,
योगी जी ने कहा तो कुछ नहीं हुआ। धर्मपाल सिंह जी उत्तर प्रदेश के मंत्री हैं,
गौरव
हो गया हो गया, अरे ठीक है जी जी ठीक है ठीक है
कह रहे हैं गौमूत्र गंगा जल से बेहतर है, कोई फर्क नहीं पड़ा। यही कोई मुस्लिम कह देता तो देश में आग लग जाती।
आ, आप आ, आमिर भाई
ठीक है जी जी
जी
ये कहते हैं समर्थ को नहीं दोष गुसाई।
अच्छा
हाँ जी जी जी
ये समर्थ लोग हैं, ये सत्ताधीश लोग हैं, ये कुछ भी कहें तो सब क्षमा योग्य है।
अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
हम कमजोर लोग हैं, हम कमजोर लोग विपक्ष के लोगों को।
अंकुर भाई कुछ बोलना चाह रहे हैं, अंकुर भाई, अंकुर भाई कुछ बोलना चाह रहे हैं, बोलिए बोलिए अंकुर भाई
जी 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 गौरव भाई गौरव भाई ऐसा है
ये भारी बातें करेंगे सब लोग,
जी।
कि अभी जैन साहब ने बहुत अच्छी तरीके
लेकिन आधुनिक शिक्षा को जोड़ लिया जाए इससे बड़ी
जैन
से बात रखी
आधुनिक भाई,
साहब अंकुर भाई की बात सुन लीजिए
कि हाँ
क्योंकि झंडा कौन उठाएगा?
जी
ऑनरेबल कोर्ट के द्वारा किसी को दोष सिद्ध कर दिया गया है तो उस
अगर ये बच्चे पढ़ लिख गए,
जी।
पर जो सजा दी
झंडा कौन उठाएगा इनका?
अरे
गई कोई
अरे
इनके चिंता इस
अपने
कैसी भाई
बात
टिप्पणी नहीं होनी
सुन
गरेबान में
चाहिए
की है।
लीजिए,
और सजा एक्यूरेट हो चाहे,
झांकिए जैन साहब, गरेबान में
आमिर भाई प्लीज,
लेकिन
झांकिए।
आमिर भाई कैसी भाई प्लीज, अंकुर भाई की बात ले लीजिए, बोलिए अंकुर भाई बोलिए।
लेकिन आप क्या बीजे बीजेपी एम एल ए जो
गोबर और गौमूत्र में पूरी कौम को आपने
ठीक है
विक्रम सैनी है
ढकेल दिया ले जाकर
ठीक है आमिर भाई, हो,
जिनको दो साल की
के।
हो गया हो गया, बोलिए अंकुर भाई बोलिए।
सजा दी गई। गौरव भाई ऐसे डिबेट नहीं होती है जिस तरीके से इंटरप्शन होता है।
हाँ हाँ गलत बात है, गलत बात है, बोलिए बोलिए अंकुर भाई बोलिए जी, अंकुर भाई बोलिए बोलिए बोलिए
अगर आपको ऐसे इंटरप्ट करना है तो फिर मैं डिबेट में कोई फायदा नहीं है ना, अपनी बात नहीं रख सकते अगर। जी देखिए, सबसे बड़ी बात ये होती है कि अभी भारतीय जनता पार्टी के जैन साहब ने बड़ी साफगोई के साथ और बड़ी कह लीजिए बेचारगी के साथ कह दिया कि अगर किसी विपक्षी राजनीतिक दल के नेता के ऊपर सजा हो गई है और उसके माननीय आजम खान साहब को लेकर आपने जो टिप्पणी की है, तो भाई साहब आपके अभी विक्रम सैनी है, बीजेपी एम एल ए है खतौली से मुजफ्फरनगर के, जिन्हें दो साल की सजा हुई है और वो आज भी विधानमंडल की सदस्यता लिए बैठे हैं।
जी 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 जी
क्यों नहीं भाजपा ने उनको निष्कासित किया और क्यों नहीं जो भाजपा विधानसभा अध्यक्ष है उन्होंने अगले ही दिन उनको क्या कहते हैं सदस्यता से बर्खास्त कर दिया, सीट को क्यों नहीं
नहीं देखिए अंकुर जी, अंकुर जी देखिए, आप पेशे से वकील है, मुझे
जी
खाली घोषित किया गया?
पता है।
मतलब सजाए याफ्ता को चाहे एक दिन का हो, चाहे एक साल का हो, चाहे सौ साल का हो, नैतिकता के
मैं मैंने सिर्फ ये बात कही कि इन्होंने कहा कि गलत सजा दे दी है, उन्होंने कोई
मैंने फिर
मापदंड पे भारतीय
हेट स्पीच नहीं दी,
आप गलत कह रहे जैन
जनता पार्टी क्यों नहीं
मैंने
साहब, मैंने नहीं कहा था
खरी उतरती है?
सिर्फ इतना जवाब दिया।
गलत सजा दे दी है, मैंने कहा था एक को
जी
मैं ये नहीं कहता,
जेल हो
इसके अलावा
मैंने
गई है
इसके
भाई
ये भी कहा,
अलावा
बारी
और दूसरे टहल
सुनिए सुन
बारी बोल लीजिए
रहे हैं।
लीजिए सुन
इसके अलावा
ना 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 ना
लीजिए सुन
देखिए
ना ना
लीजिए,
इसके
गलत आप सुन
भाई, बोल बारी बोल
इसके
लीजिए,
हमने ये भी कहा
अलावा
आप
कि अभी वो हाई
इसके
बैक करके सुन
कोर्ट जा
अलावा
लीजिएगा।
सकते हैं,
अब अभी
मैंने नहीं कहा गलत सजा
सुप्रीम कोर्ट जा सकते
आपने
हुई, मैंने कहा इस देश
हैं।
अब
में एक विधान, एक संविधान, एक छलावा है, एक धोखा है, मैंने ये कहा था।
हमने ये भी कहा वो हाई कोर्ट जा सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, और उनको उनको अगर कोई बचाएगा तो
ठीक
इसके अलावा इसके अलावा माननीय मुख्यमंत्री महोदय हो चाहे कोई भी हो, जब फर्स्ट
न्यायालय ही बचाएगा। तो ये मत कहिए न्यायालय ने गलत सजा दी, ये मत कहिए। मैंने सिर्फ इतनी बात कही।
केस किसी भाई सुन लीजिए सुन लीजिए, अंकुर भाई बोल रहे हैं
प्रथम कार्यकाल में उनने शपथ ग्रहण किया था तब उनके ऊपर कितने मुकदमे थे और उसके बाद क्या कहते हैं आज की डेट में जब दोबारा एफिडेविट दाखिल किया गया चुनाव लड़ने के लिए विधानसभा दो हज़ार बाईस में, तब आप देख लीजिए उनके सारे मुकदमे कहाँ चले गए, सब खत्म हो गए।
जी जी
तो अगर आपके आप कह रहे हो कि दोष मुक्ति या दोष सिद्धि किसी व्यक्ति के शपथ ग्रहण का रीजन हो सकता है या राजनीतिक रूप से आप विपक्षी पार्टी के ऊपर एलिगेशन लगा रहे हैं, तो कम से कम आप अपने दामन में भी तो देखिए।
जी
क्या माननीय भारतीय जनता पार्टी के
जी
अरे आप गलत विषय पे जा रहे हैं भाई, गलत
प्रवक्ता प्रतिनिधि महोदय इस
जी
ट्रैक पे जा रहे हैं आप, आप गलत ट्रैक पे जा रहे हैं।
बात को एडमिट करते हैं कि खतौली खतौली के जो उनके विधायक है जिनको पनिश किया गया उनको क्यों नहीं विधानसभा सदस्यता से
उन्होंने सीधे सीधे न्यायालय के ऊपर आरोप लगाया,
जी
निष्कासित किया गया?
न्यायालय पे आरोप लगाया अंकुर जी,
क्यों नहीं माननीय मुख्यमंत्री महोदय के
आप फिर गलत कह रहे हैं।
उन्होंने
मुकदमे
मैंने
कोई हीन स्पीच नहीं
थे
कोई न्यायालय पे
दी, उनको
वो सारे
आरोप नहीं लगाया है,
सजा दे दी गई।
मुकदमे कहाँ चिड़िया की तरह शुरू हो गए?
मैंने कोई न्यायालय पे आरोप नहीं लगाया है।
उन्होंने कहा कि कोई हीन स्पीच नहीं दी।
हमने एक विधान, एक संविधान की बात करी, एक छलावा दिखाया है।
आप फिर से
ठीक है,
मैंने एक विधान, एक संविधान,
पूरी डिबेट फिर से सुन लीजिएगा,
ठीक है,
समान नागरिक संहिता को छलावा बताया है, धोखा बताया है।
पूरी डिबेट आप फिर से सुन लीजिएगा। हमने उनसे यही कहा, सुन लीजिए, हमने यही कहा कि जिस
न्यायालय में मैंने कोई आरोप प्रत्यारोप नहीं किया है। आप सुनते नहीं है सही,
जी
न्यायालय से आप तोहमत मार रहे हैं उसी न्यायालय की शरण में उनको जाना पड़ेगा।
आपकी मजबूरी है, आप सुनते नहीं है, सिर्फ बोलना जानते हैं आप ना, बोलना जानते हैं, सुनते नहीं है आप,
ठीक है,
न्यायालय हिंदू मुस्लिम नहीं
आपकी मजबूरी है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है,
देखता है। उन्होंने कहा कि न्यायालय ने गलत सजा दी, उन्होंने कोई हिंदू स्पीच नहीं
अरे कानून से थोड़ा मैल निकालिए, जैन साहब डिबेट में बैठते ना, निकाल
ठीक है,
दी,
लिया करिए।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है
यहाँ हिंदू मुस्लिम हो रहा है और आप उसको समर्थन कर रहे हैं। हिंदू मुस्लिम करके क्या न्यायालय सजा देता है?
जी
अरे आप तो हमेशा हिंदू मुस्लिम के चश्मा लगा के देखते हैं,
न्यायालय क्या हिंदू मुस्लिम करके सजा
जी ठीक है, ठीक
बात
देता है क्या?
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हो गया, हो गया,
न्यायालय की यहाँ पर है ही नहीं।
न्यायालय हिंदू मुस्लिम करके सजा देता है?
ठीक है, ठीक है, केसी भाई, केसी भाई हो गया
अरे आप सत्ता में हिंदू मुस्लिम करके आए हैं, पूरा
कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट नहीं है,
जी, ठीक है
विश्व जानता है,
ये कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट नहीं है।
जी जी
देश छोड़ दीजिए, पूरा विश्व जानता है।
आपने गलत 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 बयानबाजी नहीं की है,
जी ठीक है, ठीक है,
अरे और आज भी यही चल रहा है, शर्म
ये गलत
ठीक है, ठीक है,
नहीं आती है।
बयानबाजी नहीं की आपने।
उत्तर प्रदेश इतने बड़े सूबे में एक कैबिनेट मंत्री मुसलमान नहीं है,
कोर्ट
ठीक है
आप कहते हैं।
हिंदू मुस्लिम देख के सजा देता है।
और मदरसे के बच्चों को आपको बड़ी हमदर्दी है योगी जी को।
जी, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अंकुर भाई अपनी बात जल्दी पूरी करिए, टकी भाई को लेते हैं, बोलिए
जी देखिए, मैं लगातार यही बात कह रहा हूं कि आपके खतौली से जो विधायक जीते हैं विक्रम सैनी साहब, उनको भी दो साल की सजा हुई थी और उनको अभी तक
बात उससे नहीं हो रही है,
जी
विधानसभा सदस्यता से सदस्यता से निष्कासित नहीं किया गया।
बात ये हो रही है क्या कोर्ट हिंदू मुस्लिम देख के सजा देता है?
जी
क्या कोर्ट की दोष सिद्धि को आप किस चश्मे से देख रहे हैं?
जी
भारतीय जनता पार्टी के प्रतिनिधि महोदय को इस बात का
कोर्ट क्या हिंदू मुस्लिम देख के सजा देता है?
जी
जवाब देना चाहिए कि विक्रम सैनी साहब ने ऐसा भारतीय जनता पार्टी की गंगा में डुबकी लगा ली या विधायक बने
ये तो आप अच्छी बात कह रहे हैं। आपका एग्जाम्पल ही तो बता रहा है कि कोर्ट सरकार भी नहीं देखती
जी
बैठे तो उनको निष्कासित नहीं किया जाएगा?
है कि किसकी सरकार है।
जी
क्यों नहीं उनको निष्कासित किया गया?
न्यायालय न्यायालय निष्पक्ष होकर निर्णय देता है।
और जबकि माननीय आजम खान साहब को सात दिन का अवसर मिला था, अपील का मौका था,
मैं तो आपका समर्थन कर रहा हूँ। आपने जो एक एग्जाम्पल
जी
तो उससे पहले ही एक रात में उनको आपने विधानसभा सदस्यता से निष्कासित कर दिया।
दिया है भाजपा के विधायक का, न्यायालय बिल्कुल निष्पक्ष होकर निर्णय देता है।
अगर अगर अपील के अधिकार के आधार पर बिल्किस बानो के दोष सिद्धियों को सरकार अपनी पावर के अंतर्गत छोड़ सकती है, उनकी सजा को कम कर सकती है, और आपके भारतीय जनता पार्टी के नेता का स्वागत करते हैं, तो हमारे यहाँ के तो माननीय आजम खान साहब सर्वमान्य नेता हैं, सर्व
भाजपा का विधायक होगा वो भी जेल जाएगा, भाजपा का विधायक होगा वो भी जेल जाएगा अगर गलत किया है तो। न्यायालय पार्टी और धर्म और जात देख के सजा नहीं देता है, न्यायालय निष्पक्ष होता है। यही बात तो मैं कह रहा हूँ।
जी
समाज के नेता हैं, जिनने रामपुर को चमकाया, जिनने उत्तर प्रदेश की राजनीतिक सियासत में रामपुर को एक स्टेब्लिश स्थान प्रदान किया।
जी
और विक्रम सैनी जी आपकी भारतीय जनता पार्टी के आज की डेट में भी विधायक है।
जी
भारतीय जनता क्या विधानसभा सदस्यता से कब निष्कासित कर रहे हैं? क्या इस डिबेट के बाद वो कल निष्कासित होंगे?
चलिए देखते हैं, देखते हैं, ठीक है
तीन साल के ऊपर की सजा चाहिए आपको, ये मालूम है नहीं मालूम है?
नहीं, सजा चाहे एक दिन हो चाहे एक साल हो, सजा
आप तो वकील भी है, तीन साल के ऊपर की
जी
सजा होती है,
सजा चाहिए।
अरे अंकुर जी, अंकुर जी, ये वही
नैतिकता का मापदंड है। और मिनिमम दो वर्ष है, उनको
विधानसभा की
पार्टी है जो एक दिन की
दो साल की सजा हुई है तो
सदस्यता रद्द होने के
सजा पाए को राज्यपाल बना
विधानसभा सदस्यता
लिए
देती है।
लायक नहीं है।
जी
ये इनका चाल चरित्र चेहरा है।
लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम में
जी
ये क्या बात करेंगे?
मिनिमम दो साल की सजा है, मिनिमम दो
जी
एक दिन की सजा याफ्ता मुस्लिम को ये राज्यपाल बना देते हैं।
साल की सजा है। आप आप उन एक दोष
ठीक
इनके कोई ऐसा प्रावधान नहीं है, सारे
सिद्ध व्यक्ति को भी सही साबित कर रहे हैं।
ठीक है, ठीक है,
संविधान इन्हीं के घर से निकलते हैं।
अरे तो न्यायालय जाइए ना, यहाँ बैठ के डिबेट कर रहे हैं, केवल आप भाषण दे रहे हैं।
ठीक है, ठीक है जी
अरे
आप आप उनको दोषी
न्यायालय जाइए,
भाषण तो आप भी दे रहे हैं,
मानते हैं नहीं मानते हैं?
ठीक है, ठीक है।
अगर वो अयोग्य
हम भी आपके
आप
तकी भाई कुछ
प्रवचनों में
है तो
आप विक्रम
बोलेंगे?
न्यायालय
सैनी को
चल रहे हैं।
जाइए उसके
दोषी
अरे
लिए,
तकी भाई कुछ बोलना चाह रहे हैं, वो
हम भी तो आपके
मानते हैं नहीं मानते?
बहुत देर शांत बैठे हैं।
प्रवचनों में चल रहे
वो अयोग्य
अगर
<laughs> ठीक है,
हैं। भाषण आप दे रहे हैं, भाषण हम भी दे रहे हैं, अरे तर्क वितर्क आप भी कर रहे हैं, आप नाराज क्यों हो रहे हैं?
ठीक है। अरे ठीक है, हो गया हो गया। आमिर भाई, आमिर भाई ठीक है,
बहुत कड़वा होता है, चुप जाता है। और सुन लीजिए, अरे जैन साहब सुनिए, एक बात और बता दें आपको, हमारा मुस्लिम समाज कोई कुलिया में गुड़ नहीं फोड़ता है। जितने भी मदरसे चल रहे हैं, बड़े बड़े बोर्ड लगे होते हैं मस्जिदों के बाहर, मदरसों के बाहर, कि दारुल उलूम, मदरसा रबिया।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। तकी भाई कुछ बोलना चाहते हैं, तकी भाई बोलिए, तकी भाई बोलिए।
देखिए, मैं आपको फोटो दिखाना चाहता हूँ। कल एक हृदय विदारक घटना हुई है और हमारे हृदय योगी नाथ जी देखिए कितने मस्त है, कितने हंस रहे हैं <clears throat> तो मस्त राम मस्ती में आग लगी बस्ती में।
जी। अच्छा,
ये बिल्कुल मस्त है। और इतनी हृदय विदारक घटना हुई कल गुजरात में, जिसमें एक सौ चालीस से लोग की डेथ हो गई है, पुष्टि हो गई है।
सौ लोग लापता हैं।
उसके बाद भी ये मस्त है। और ऐसी घटना उत्तर प्रदेश में आए दिन हुआ नहीं, जहाँ गड्ढों के अंदर गिर के, जहाँ जब महिलाओं के साथ बलात्कार हो रहा है, लोग मर रहे हैं, लेकिन सरकार इनके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता। और भारतीय जनता पार्टी ना हिंदुओं की हितैषी है, ना मुसलमानों की हितैषी है।
अच्छा।
ये एक सत्यानाशी पार्टी है।
अच्छा।
और ये भस्मासुर पार्टी है। ये जिसके ऊपर हाथ रखती है वो भस्म हो जाता है। इन्होंने इन्होंने कहा गंगा को साफ करेंगे, गंगा सबसे प्रदूषित हो गई। इन्होंने कहा रुपये की वैल्यू बढ़ाएंगे, रुपया नीचे गिर गया, टी थ्री हो गया। इन्होंने काला धन लेके आएंगे, काला धन पचास परसेंट बढ़ गया। इन्होंने कहा दो करोड़ रोजगार देंगे, दो करोड़ रोजगार दे नहीं पाए और अल्लाह हजार पचालीस करोड़ युवा जो बेरोजगार हो गए। इन्होंने कहा महिलाओं का सम्मान करेंगे। उत्तर प्रदेश के अंदर बलात्कार सबसे ज्यादा हो रहा है। भारत के अंदर मना कर दिया गया देशों ने कि महिलाएं भारत के अंदर न जाए, क्यों भारत जो है महिलाओं के लिए सुरक्षित नहीं है। तो इन्होंने जो बातें कही है उसका सत्यानाश हुआ, उसका उल्टा हुआ है। इन्होंने नीतीश कुमार के साथ मिलाई, नीतीश कुमार की सीटें कम हो गई। इन्होंने शिवसेना के साथ दिखाई, शिवसेना की सीटें कम हो गई। ये जिसके साथ जुड़े उसका सत्यानाश कर दिया इन्होंने। इन्होंने भारत का हाल बुरा कर दिया है। बेरोजगारी में भारत नंबर वन होता जा रहा है, इंडेक्स में नीचे आता जा रहा है, लोगों को पैसा नहीं मिल रहा है।
अच्छा।
अस्सी करोड़ लोगों को राशन बांट रहे हैं।
हो गया, हो गया, आमिर भाई अपनी बात पूरी करिए, क्या कहना ठीक है ठीक है, ठीक है,
खाना खिला रहे, मुद्दों पर बात नहीं कर पा रहे। अगर सरदार वल्लभ भाई पटेल होते, अगर सरदार भाई
बारी बारी बोलिए, बारी बारी से, कोई मतलब नहीं है, डिबेट खराब हो जाती है, बारी बारी बोलिए।
स्टेचू ना बनाना, लोगों को बचा लेते, जो चालीस एक सौ चालीस मर गए उसके लिए जवाबदेही कौन करेगा?
ठीक हो गया, जी, जी, ठीक है ठीक है,
चालीस परिवार बर्बाद हो गए, गुजरात में तबाह हो गए, मर गए। इनके चेहरे पे शिकन नहीं है, इनके चेहरे पे शर्म नहीं है,
ठीक है ठीक है ठीक है। आमिर भाई कुछ बोलना चाह रहे थे, आमिर भाई कुछ बोलना चाह रहे थे, आमिर भाई आप कुछ बोलना चाह रहे थे, बताइए।
जब लोग ज्यादा हो इतनी बेशरम सरकार, इतनी बेशर्मी की पराकाष्ठा जो यहाँ बैठी हुई है।
ठीक है भाई, हो गया, होता कि भाई नितिन भाई कुछ बोलना चाहते हैं, भैया हो गया हो गया हो गया हो गया हो गया भाई, डिबेट की हो गया भाई, हो गया
लोग मर गए, और बेचारे कमरे में बंद कर ले खुद को रोए।
तकी भाई, तकी भाई हो गया।
लोग हैं, इनके ऊपर ना इनको लोगों से फर्क पड़ता है, ये लगातार लोगों को परेशान करते रहे और इनको और किसी
नितिन भाई कुछ कहना चाह रहे हैं क्या आप?
तकी भाई बोल बंद करें तो मैं
इनको सब अपनी कुर्सी सहानुभूति है।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। नितिन भाई अपनी बात पूरी करिए, समय का
कितने मंत्री जेल भ्रष्टाचार में भी देखते जाइए।
मेरा मेरा सिर्फ इतना कहना है कि ये भारतीय जनता पार्टी के लोग पाखंडी लोग हैं।
जी। जी अच्छा।
ये इनके मन में कुछ और होता है और मुंह में कुछ और होता है।
जी।
ये किसी की मौत पर भी ये हजारों लोगों को मरवा सकते हैं सिर्फ इनके राजनीतिक फायदे के लिए।
अच्छा। जी। जी।
ये वही अभी बात हो रही थी कि अगर कहीं कोई छोटी घटना भी हो जाती, कोई प्राकृतिक आपदा आ जाती, तो ये इसको आपदा को भी अवसर बनाने का काम करते हैं।
जी। जी। अच्छा।
गुजरात के अंदर जिस तरीके से हालात खराब हैं,
नहीं, ये बताइए मुसलमानों
जी।
लेकिन इस पे आज मोदी जी का कोई
का टीकाकरण नहीं हुआ?
जी।
बयान नहीं आएगा। आज योगी जी
मुसलमानों का वैक्सीनेशन
एहसान किया
अफसोस भी नहीं
नहीं हुआ क्या?
जी।
जाहिर कर सकते हैं।
मुसलमान भारत के नागरिक नहीं थे क्या?
सात सौ
ठीक ठीक है, ठीक है।
नहीं,
मुसलमान भारत के नागरिक
किसान मर गए,
मुसलमानों का
थे ना, एहसान किया आपने
किसी किसान
वैक्सीनेशन नहीं हुआ क्या?
खोपड़ी में
जी।
की शहादत पर
मुसलमानों को
तो नागरिक हो
एक
टीका नहीं करा के।
गया,
बार आंसू नहीं
जी।
अरे हिंदू मुस्लिम करने का काम
निकला। ये सिर्फ
आप ये क्या
जी।
राजनीतिक
कहते सकते हैं मुसलमान
कर रहे हैं,
जी।
बयान देना जानते हैं,
आप ही
भारत के नागरिक है, उनको करा के
ये
ठीक है, ठीक
एहसान
पाखंडी लोग हैं।
है, हो गया,
नहीं किया आपने?
आप तो केजरीवाल जी कहते हैं भाजपा
वो उनका अधिकार है, वो वो अधिकार
हो
हिंदू मुस्लिम करती
का
गया, हो गया, हो गया,
है,
जानते हैं अपना। वो
हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया।
वैक्सीन वैक्सीन खरीद के लगाया आपने, क्यों
टिकट कितना दिया मुसलमानों को?
आप सभी मेहमानों का इस कार्यक्रम में
वैक्सीन लगवाई?
अरे नितिन जी, आपका मतलब है कि भाजपाइयों का एक ही काम, बगल में छुरी मुंह में राम।
जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो हमने यहाँ पर देखा कि किस तरह यहाँ पर चर्चा हुई। चर्चा ये थी आधुनिकीकरण शुरू किया जाए, शामिल किया जाए कि दीनी शिक्षा बेहतर है। भाई दीनी शिक्षा के लिए यहाँ कोई प्रश्न नहीं उठाया जाएगा। धार्मिक में संवैधानिक अधिकार है कि आप अपने धर्म के हिसाब से शिक्षा ले सकते हैं, पर आधुनिकीकरण भी जरूरी है। हालांकि बयानबाजी के दौर लगातार मदरसे पे चल रहे हैं, ज्ञानवापी पे चल रहे हैं, और जैसे जैसे चुनाव आएंगे तो बयानों के दौर जारी रहेंगे। इन बयानों के दौर में तमाम वो लोग भी बयानबाजी करेंगे जिनका उत्तर प्रदेश से कोई लेना देना भी नहीं है, जिनका इस व्यवस्था से लेना देना भी नहीं है, तब भी बयानबाजी रहेगी, क्योंकि इस समय देश में आतिशबाजी वो केवल केवल बयानबाजियों के माध्यम से हो रही है। आने वाले समय में मदरसों की स्थिति में क्या काया कायापलट होगा, किस तरह बेहतर किए जाएंगे, आधुनिकीकरण कैसे होगा, कैसे बच्चों को बेहतर बनाया जा सकेगा, वो भविष्य के गर्भ में निहित है। पर एक बात तो साफ है, अगर बेहतर हो रहा है तो समर्थन जरूरी है, और अगर चीज़ खराब है तो विरोध भी करना लाजमी है। मनसा बेहतर होगी तो उसका परिणाम भी सामने आएगा और आने वाले समय में तमाम परिणाम सामने आने वाले हैं कि हमने किस पटकथा के हिसाब से, किस बेहतर प्रयास के हिसाब से काम करे हैं। आने वाला समय चुनावी समय है और इस तरह की बयानबाजी जारी रहेगी। देखना होगा धरातल पर संघर्ष भी और बेहतर विकास भी। तो आज की चर्चा में इतना ही। मुझे यानी गौरव श्रीवास्तव को दीजिए अनुमति। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।